कितना बड़ा है हमसे करम लाशरीक का परदे में परदा रख लिया उम्मत असीर का परदे में परदा रख लिया उम्मत असीर का ऐसी बनाई बिगड़ी हमारे नसीब की ऐसी बनाई बिगड़ी हमारे नसीब की उम्मत हमें बनाई उम्मत हमें बनाई खुद अपने हबीब की नाम मुहम्मत हमें बनाई खुद अपने हबीब की नाम मुहम्मदी है जो नूर खुद अक नाम नाम मुहम्मदी है जो नूर खुद अक नाम अल्ला खुद जलाल भी लेता यही है नाम अल्ला खुद जलाल भी लेता है यही है नाम नभीयों में मुश्किने भी इसी नाम से चली नभीयों की मुश्किने भी इसी नाम से चली दोनों जहां की जिन्दगी इसी नाम उसे बनी कितना बड़ा है हम पे करम ला शरीक का पर्दे में पर्दा रख लिया उम्मत अशीर का आए जो जिन्दगी में कोई सफ़गर मकाम आए जो जिन्दगी में कोई सफ़गर मकाम लेले खरीब मालिके कोनों मका कनाम लेले खरीब मालिके कोनों मका कनाम कितना बड़ा है हम के करम ला शरीक का पर्दे में पर्दा रख लिया उम्मत अशीर का इना मनु सल्व आली वसल्मू तस्रीमा ये मेरा अखीदा है दोस्तों ये मेरा अखीदा है दोस्तों के मेरे खुजूर नभी नहीं ये मेरा अखीदा है दोस्तों के मेरे खुजूर नभी नहीं मगर इसके साथ तुभी ये सुनों उनको वो मर्सबा जो कभी किसी को मिला नहीं दिया हक ने उनको वो मर्सबा जो कभी किसी को मिला नहीं के हबीब हक के सिवा कोई के हबीब हक के सिवा कोई कभी लामता ने गया नहीं के हबीब हक के सिवा कोई कभी लामता ने गया नहीं दर मुस्तिफा पे जो आ गई वही मात अएन हयात है कोई अहल दिल से ये पूछ ले कोई अहल दिल से ये पूछ ले वह गजा नहीं वह गजा नहीं कोई अहल दिल से ये पूछ ले के मरीज हिजर मदीना चल तेरा दर्द दिल वही जाएगा ये मरीज हिजर मदीने चल तेरा दर्द दिल वही जाएगा के वहां की खाकू भी है शिफा के वहां की खाकू भी है शिफा यहां उसकी कोई दवा नहीं के वहां की खाकू भी है शिफा यहां उसकी कोई दवा नहीं ये मेरा आपी डावे दोस्तों मेरे दिल की है यही आरजू मेरे कल्ब की यह जुस्तजू मेरे दिल की है यही आरजू दर मुस्तफा पे हो खातिमा दर मुस्तफा पे हो खातिमा यहां जिन्दगी में मजा नहीं दर मुस्तफा पे हो खातिमा यहाँ जिन्दगी में मज़ा नहीं नहीं कोई अक्रम जारता उसे आप ही कहे आसुरा नहीं कोई अक्रम जारता उसे आप ही कहे आसुरा के जहां में है मेरे मुस्तफ़ा कोई मुझस ज्यादा बुरा नहीं के जहां में है मेरे मुस्तफ़ा कोई मुझस ज्यादा बुरा नहीं Allahumma sannhi wa sannhi wa sannhi wa sannhi wa dhaar ibn Allah Jazakallah Munsi Saab I'm sure I want to thank one and all of you who took through Munsi Saab's Nadia Kalam and I'm sure you will be very much and very well rewarded when the Mawlana commenters is lecture Inisya, it is now my pleasure to ask the Chairman of the Islamiyah Cultural Group, Ayi Ibrahim Sultan Khan, to welcome Timor Anand. चर्रास्ट नहीं करता है वाकरवी véritि वेन जो रुदूंट शन्स वी औरी रादी विल्हान ने रिपभ्ली को फिल्हान आफ आफ्रेड का एंड लादी कि अधिर वै कि अधिक अधिर अव्लाव ट्रादैक प्लेंट मुंदा धुर्थार थोड्यू कैस्ट नेयों। that your contribution may bring about a peaceful understanding among our Muslim brothers and sisters who are unfortunately being led straight. I only hope and pray that this school of thought may be eradicated. May the true teaching of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam be followed by all Muslims. I wish to place on record my thanks and appreciation to those who have been instrumental in bringing such a great philosopher to our country. And also thank the management of Finger Beach Mosque who have also, who always been cooperative in function such as this. I now formally welcome Alhaj Mawlana Muhammad Shafi Karbi. It is my pleasure now to call upon Haji A.D. Khan, trustee of the Juma Masjid, who will handle the program for this evening. Haji A.D. Khan. My dear members of the Muslim community, It gives me great pleasure to be one of you here this evening to listen to our distinguished educationist, teacher, scholar and lecturer from Pakistan. He is playing every role in Pakistan from a politician to a leader of the religious community. He is chairman of the Ahli Sunnat al-Jumaat of Pakistan and he is also a member of the various bodies that the Pakistan government creates in order to propagate religion. And we are very fortunate that Mawlana has been able to spare a few moments of his life to come to South Africa to make us aware of the knowledge that Allah has blessed him with. Before Mawlana lectures to us here this evening, I will call upon a student from Rawal-Kindi, Ahmad Syed, to lead an archeric to you. Ahmad Syed. Muhammadiy pinky Waasalam alaihi kha 8 Waasalam alaihi kha 8 सब्छें कर ये सल्लाभ आले काया या रसूल अलाव भी काया हच्भी आल्लाभ अलाबिकामाली बलगल उला पे कमाली, कशवाद जाबी जमाली, बलगल उला पे कमाली, हजरत मुहम्मद मुस्तुफा वो हबीब खाली के दो सरा हजरत मुहम्मद मुस्तुफा वो हबीब खाली के दो सरा किसको मिला है ये मरे सबा ना जवाब है ना मिसाल है बलगल उलाप कमा नहीं बलगल उलाप कमा कशफा दुजा भी जमाली बलगल उलाप कमा तो अगल कहें के वो दूर है तेरी आँख का ये कसूर है तो अगल कहें के वो दूर है तेरी आँख का ये कसूर है जो सरा आपा नूर ही नूर है बलगल उलाप कमाली ही बलगल उलाप कमाली ही अगर कमनी वाले की रहमत न होती तो हम बे सहारों का क्या हाल होता रसूल खुदा का सहारा न मिलता तो हम बे सहारों का क्या हाल होता वो आता वो मुला वो दाता हमारे ही खुदा के पियारे खुदा के दुलारे मुहम्मद जो दुखियों के हामी न होते मुहम्मद जो दुखियों के हामी नहोते तो हम बेकरारों का क्या हाल होता ना ये फूल कीते ना कलिया महकती ना गुलजार हंचते ना कलिया महकती नभी के पसीने की खुश्बू न मिलती नभी के पसीने की खुश्बू न मिलती तो दिल कश बहारों का क्या हाल होता मुहम्मद का जल्वा है जल्वा खुदा का मुहम्मद का परिदा है परिदा सुदा का अगर आप आ जाते परदे से बाहे अगर आप आ जाते परदे से बाहे तो फिर चांदितारों का क्या हाल होता अगर कमली वाले की रहमत न होती तो हम बे सहारों का क्या हाल होता मुहम्मद जो दूखियों के हानी न होते चो हम बे करारों का क्या हाल होता मुहम्मध दूखियों के लुखियों क्यों होड़ningen अगर थे लुखियों के लेखियों क्या है तूखियों के बेुखियों के लिफया था इस वाहल racing दूखियों अल्हम्द लिल्लाह रब्द आलमीन वास्तलात वास्तलाम अला रसूलिह स्यिदिल मुर्तलीन रह्मत लिलालमीन शफिय मुझनिबीन स्यिदिल अव्वदीन वास्तलीन वास्तलीन स्यिदिना वमुलाना मुहम्म्द रसूल रब्द लालमीन वाला आलिह अत्यदीन अत्ताहिरीन वास्हाबिह ल्मकर्मीन अल्मज्वमीन अमा बाद वाओ। वाओ। बल्ह मिन श्शीदान र्रजीम बिस्म ल्रह्मान र्रहीम सुभान लजी अत्राब अब्द ही लेलं मिनलमस्जद लहराम इललमस्जद लाक्साह अल्दी बारतना होलह। लिनुर्यह। मिन आयातिना इन्नहु हुआ थ्त्मीर बकीर। शदक ल्वाल्व। अल्य। अल्य। अजीम इन्नलाह वमलाइकतव यु सलुना अला न्नबी या ऐज्यहा लजीन आमनु सलुव अल्य। वसल्मु तक्लीमा अल्य। वच्छिव अल्य। व्ट्यीदेना मूलाना मुहम्म्मद व अल्य। अल्य। व्मु उ अल्य। 관련 मुहम्म्मद रस्हाब श्य॥ल वंहा ज्य। अल्य। भॉम्म्म्मद अल्य। guidance आश्य। वसल्म वलैक के या रसूल आम बोन 걸 empty ल highway बंन। अल्य। ऐस्तलातु वस्तलाम वलेक या हबीब आल्लाव ऐस्तलातु वस्तलाम वलेक या रहमत लिलालमीन वाला आलिक वाथ हालिक या शफिया लिल्मुजनिबीन लग्म्दु शलात के बार कुरान करीम की आया करीमा जो आप हदरात के सामने तिलावत की है इस आया करीमा को सुनकर आप हदरात को ये मालूम हो गया होगा कि मेरी तक्रीर का उनवान क्या है मेरी तक्रीर का उनवान है मिराज-मुस्वा सल्लिलावitan अलए है वा आलिही उासवाओभी वबाराक वसल्म अलैर remote पशल्म को जो मिराज हुई है ये खुज़ आलिह सल्त उत्य इसी मजज़ों में से एक मोज़ा है मैं उसका जिकर मुक्तसर तोर पर आप हज़राद के सामने करूंगा इन्शालला हु लजीज इस जिकरे मेराज में ऐसी बहुती बातें बयान होंगी जिनके हमारे अकाइब, हमारे अखलाफ और हमारे आमाल की इसला होगी आप हज़राद बड़े सकून और इत्मिनान के साथ पस्वीज रखते हुए सुने वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह लाली लाजीर ल्लाह ताला इर्शाद फर्माता है सुभान ल्लजी असवाब अब्देही पाक है वो जो ले गया अपने बंडे को पाक है वो जिसने सेर कराई अपने बंडे को लेलन रातो रात रात के थोड़े थे हिस्से में मिनल मस्जिद नrets रहराम इल्यल मस्जिद नख्षा मस्जिदे हराम से मस्जिद एक्सा तक या मस्जिद एक्सा की तरफ कौन सी मस्जद एक्सा अल्ला ताला इर्शाद फर्माता है अल्लाजी बारकना हौला हूँ वो मस्जद एक्सा जिसके इर्द गिर्द हमने बर्कतें रखी है क्यों ले गए क्यों सेर कराई ले नुरिया हूँ मिन आयातिना ताके हम अपने सब्द मुकद्द को अपने निशानिया दिखाएं इन्ना हूँ हूँ स्समी अल्बसीर बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है ये है आयाय करीमा का लफजी तर्जमा तश्रीय और तफ्सीर जिक्रे मेराद के सिल्सले में जो बाते करनी है सबसे पहली बात ये है कि अल्ला ताला इर्शाद फर्माता है सुभान अल्लजी असराब अब्देही पाक है वो जो ले गया अपने बंदे को गोर फरमाईए दावा नभी करीम अल्हे स्लाथ उस्सलाम ने जाने का नहीं किया बल्के दावा अल्लह ने ले जाने का किया अगर हुजूर अल्हे स्लाथ उस्सलाम जाने का दावा फरमाते तो हुजूर अल्हे स्लाथ उस्सलाम के मुतालक ये सोचा जाता कि आप जा सकते हैं या नहीं जा सकते तो आप ने जाने का दावा ही नहीं किया दावा तो अल्लह ने ले जाने का किया है अब ये देखा जाएगा कि वो अल्लह भी ले जा सकता है या ने ले जा सकता तो हर मुसल्मान का ये यकीदा और एमान है कि अल्लह ताला हर चीन पर कादिर है जब वो हर शील पर कादिर है तो अपने हबीब को ले जाने पर भी कादिर है इस इत्दाई जुम्ले में तमाम एतिराजाद को खत्म करके रख दिया कि वो कुरा जम हरीर से कैसे गुजरे कुरा नार से कैसे गुजरे बशर होकर अर्च पर कैसे गए इतने थोड़े से वक्त में इतना नंबा चोड़ा सेर करके कैसे आगए अरे में जाने वाला और सेर कराने वाला वो है जो अला कुल्म से इनकदीर है फिर किसी मुसल्मान को इसमे सको सुबा नहीं हो सकुए फरमाया सुबहाल लगी असराब अब्देही ताते वो जात जो ले गई अपने बंदे को जिसने शेर कराई अपने बंदे को बे अब्दे ही फरमाया इसमें कोई शको सुबा नहीं कि नबी करीम अलेहिस्सलाप उस्सलाम अल्ला के बंदे है अब्दे मुकद्दे है लेकिं आप हजराद ये भी जानते और मानते है कि आप अल्ला के रसूल भी है अल्ला के नबी भी है अल्ला के हबीब भी है अल्ला के नूर भी है पिर क्या वज़ा है कि अल्ला ताला ने बे रसूल ही बे नबी ही बे हबीब ही बे नूर ही नहीं फरमाया बलके बे अब्द ही फरमाया तो यहां बे अब्द ही फरमाने में बड़ी हिकमते हैं बड़े असरार हैं उन में से दो तीन में आप हज़राद के सामने पेश करता हूँ पहली हिकमत ये है कि अल्ला काला आलिम अलगैद है अली मुंबदा के सोदूर है वो जानता था कि ऐसे लोग भी पैदा होंगे जो मेरे महबूब अल्यस्टियूस्टियूस्टियूस्यूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टियूस्टिय हुई है इसलिए कि कुरान और हदीश में जिस मकाम पर भी किसी जिन्दा इन्सान पर लफ़ अब्द बोला गया है इससे मुराद रूमाल जसद है किसी मकाम पर सिर्फ रूमुराद नहीं तो यहां भी रूमाल जसद ही मुराद लेना पड़ेगा तो एक हिकमत यह थी के साथित हो जाएं कि मेराद जिसमानी हुई मेरे बुजर्गों और दोस्तों रूहानी मेराद तो नभी करीम अले सलाथ इसलाम को हर आन ही हासिल रहती है यह मेराद जिसमानी है और इसकी एक और बहुत बड़ी दलील है कि जब नभी करीम अले सलाथ इसलाम ने मेराद का जिकर फर्माया तो बास सहबा ने कहा कि आप इसका जिकर लोगों के सामने ना करें क्योंके लोग सुनेंगे तो वो इसकी तक्दीव करें वो इसको नहीं मानें हुजूर अले सलाथ इसलाम ने फर्माया मैं तो इसका जिकर करूंगा और इसका जिकर तो कियामत तक होता रहेगा मुझे तक्दीव करने वालों की पर्वाँ नहीं है मैं के हक बाद बियान करूंगा तो कुफार ने बरी शग्दे मत हजारों मोजजाद जाहिर हुए और ऐसे मोजजे जाहिर हुए कि ऐसे मोजजे किसी और पेगंबर से जाहिर नहीं हुए और वो तो असमानों पर गए हुजूर अले सलाथ असलाम तो अर्श के उपर गए तो हो सकता था कोई आपको खुदा कहना शुरू कर देता खुदा का शरीक मानना शुरू कर देता तो अल्लह ने बेअब्दे ही फर्मा कर ये जाहिर कर दिया के मेरा महबूब जिस मकाम पर पहुँचा है जिस रिफ़त और जिस बुलंदी पर पहुँचा है कापा को सैंकी मंजिलों में जल्वगर हुआ है उस मंजिल पर पहुँच कर दी वो खुदा नहीं है बलके सिदा का पास बंदा है तीसरी हिकमत मैं आपके सामने पेश करता हूँ जरा गौर के साथ सुने बे अब्दे ही फर्माया इसलिए के अब्द के माना क्या है अब्द के माना क्या है अब्दीयत के माना है आजजी के अब्दीयत के माना है इन्तहाई आजजी के अब्द कहते हैं आजजी करने वाले के तो नभी करीम लेहिस सलाथ उसलाम में जिस कदर suppliers'llah की बारगाह में आजजी की है इस कदर किसी और मैखलूक ने आज़ी नहीं कि, इसलिए कि हुजूर कब से आज़ी कर रहें। कब से अल्ला की अबादत कर रहें、 कब से अपनी अबदियत का म Zack गह!.. जब से हैं। और कब से हैं! यह आप अलमाता से किताबों में पढ़ते होंगे, कि अल्ला का अला ने सारी काइनात से पहले हुजूर अल्यास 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 के नूर को पैदा किया हुजूरे अलएसरात Вам उस्राम इर्शाहाँ फ़र्मते हैं अफ़्ालो मा खलक àla Quando l'avior जो चीज़ अलएसरात पहले पैदा की वो मेरा नूर है ये खदिस सही है अलएसरी काइनाथ से पहले हुजूरे अ дост अप ऌ। के नूर को पैदा किया जब हुजूर का नूर पैदा हुआ तो उस नूर ने पैदा होते ही अल्ला को सजदा किया अल्ला की बारगाह में आज जी गी अल्ला ताला ने इर्शाद फर्माया ले जहाले का खलक तो का वसम्मईतो का मुहम्मदन आई मेरे प्यारे मैंने तुझे इसी वास्ते पैदा किया है कि तू मेरी हम्दो सुना करे मेरी तारीफ करे मेरी बनदगी करे और मैंने तेरा नाम मुहम्मद रखा है कि मैं तेरी तारीफ करू तू मेरी तारीफ करके अहम्मद हो जा मैं तेरी तारीफ करता हूँ तू मुहम्मद हो जाओ तो हुजूर कब से ल्ला की बारगा में आज़ी कर रहे हैं जब से हैं और कब से हैं इसका अंदाजा आपने फर्मा लिया होगा कि अल्ला ने सारी कायनात से पहले आपके नूर को पैदा कि जा चुनाचे एक रिवायत भी सुन ली लिए जिससे आप अज़रात को अंदाजा हो जाएगा कि हुजूर कितना अर्सा ल्ला की बारगाव में आज़ी करते रहे ल्ला की बंदगी करते रहे इस हदीश को आमा इमाम इसमाईल हक्ति रहमतनलह ने तफसीर रूह पयान में लिका है इमाम हलबी ने सीरत हलबिया में लिकाए आमा युस्प बिन इसमाईल नभषनी रहमतनलह ने जवाहिरल बुहर शریफ छील के अंदर लिका है के एक दिन नबी करीम जिसलातरु सम्हें जिबरील-अमील मिरे उमर कितनी है जिबरील अमील ने का या रसूल लग मेरी उमर बहुत जादा है फरमाया कितनी है उन्हों ने कहा खुद्ध मैं बेयान करता हूँ और आप अंदाजा लगाए्ये या रसूल अल्ला जब अल्ला ने मुझे पैदा किया था तो मैंने देखा कि अल्ला की हकीकत के आगे जो पर्दे हैं उन पर्दों में एक तारा चमकता था वो तारा सत्तर हजार साल के बाद एक मरतबा चमकता था और मैंने उसको बहत्तर हजार मरतबा देखा ये इन्सान हैवान सज्रो हजर सब बाद में पैदा हुए तो मेरी उमर का अंदाजा लगा लिए हुजूर अले सलाथ उस्लाम में इर्शाथ फर्माया या जिबरील वा इस्दत रबी अना जालिकल कौकब ए जिबरील मुझे अपने रब के इस्दत औ जलाल की कसम वो तहरा मैं ही था आप हुजरात ने अन्दाजा कर लिया कि हुजूर अलेहिस्सलाप उस्लाम कितना अर्शा अल्ला के हुजूर में रहकर अल्ला की अबादत करते रहे आप जी करते रहे तो आपने आप जी सबसे ज़्यादा की और जो आप जी करता है उसको क्या मिलता नभी करीम अलेहिस्सलाप उस्लाम इर्शाद फर्माते हैं मन तवादा लिल्लाह रवाहुल्लाह जो अल्ला के लिए आप जी करता है अल्ला उसको उंचा करता है और जो तकब्र करता है अल्ला उसको नीचा कर देता है आज दि आल्ला को पसंद है हुदूर अला सलातु एब आ Wait until Allah की बारगां में आज वहादी सब्से जाध है तो जो आज भी करता है अल्ला उसको उंचा करता थे तो सुनाओ अगर हुदूर ने आज़ी सबसे ज्यादा की तो अल्णा ने हुचा भी सबसे ज्यादा किया इतना हुचा किया इतनी गिफ़त बख्शी के सारे नबियों का सरदार बनाया सारी मखलुकात से अफजल बनाया और मेराथ की राथ अल्णा ने अपने हबीब को इतना बुलंद किया इस कदर बुलंदी पर पहुचा रा कि हुदूर अर्श मौल्ला के उपर तश्रीफ ले गए उस वक्त कैफियत क्या थी? साथों जमीने नीचे थी साथों जमीनों में रहने वाली मखलुक नीचे साथों आसमान नीचे साथों आसमानों में रहने वाली नूरी मखलुक नीचे बैत अल्ला नीचे बैत المقدस नीचे फरिष्टों का काबा बैत المामूर नीचे जन्नत फिर्दोस नीचे जिबरील का आखरी मकाम सिद्रत المنتहा नीचे यहां तक के सत्तर हजार पर्दे नीचे खुदा का अर्ष नीचे तो और मुस्तफा के कदम उचे ते आखरी सुर्बा अन्लाँ ने बिखा दिया कर मेरे महदूद अगर तूने तूने नीचे तूने अगर तूने मेरी बारगार ने आपकी सबसों ज़िदा की है तो मेने तुझे उच्चा भी इतणा किया है कि अपनी कुल मखलुकाद को तेरे कड्मों के लीचे कर दिया है और तेरे कड्मों को सारी मखलुकाद के सरका साज बना दिया आला हदरत फरमाते हैं जहे इज्जत एतिलाए मुहम्मद जहे इज्जत एतिलाए मुहम्मद के है अर्ष रक जेरे पाए मुहम्मद सल्लाए अल्यवद फरमाते हैं हुजूर की इज्जत हुजूर की रिफ़त हुजूर के खलगे हुजूर की सानी अजमत को देखो की अल्ला का अर्ष नीचे थो और मुस्तफा के कदम उचे थे तो बेअब्द ही फरमा कर इस हकीकत की तरफ इशारा किया के मेरे महबूब को मेराद की राद जो रिफ़त जो बुलंदी हासिल हुई है ये मेरे महबूब की कामि अक्मल अबदियत का नतीज़ा है इनों ने अबादत सबसे ज़धा की मेरी बारगाह में अब जी सबसे ज़धा की तो मैंने उचा भी सबसे ज़धा की यहाँ हाँ और एक बात और हज़ करता हूँ जर अगा और से सुनो हुजूर अले सलाथ असलाम अल्ला की बारगाह में गए तो अल्ला हमें बे अब्दे ही फरमाया और जब मेरे तुम्हारे पास तश्रीफ लाए तो फिर क्या फरमाए कुरान पर कर देखिए एक आएक में इर्शाद फरमाया या ऐयोहना तुकद जाकुम रसूलोना एई लोगो बेशब तुम्हारे पास अमारे रसूल तश्रीफ लाए अल्ला फरमाता है जानते हैं ये जो तुम्हारे पास तश्रीफ लाए हैं कौन है रसूलोना ये हमारे रसूल है एक जगा इर्शाब फरमाया या ऐयोहना सुकद जाकुम बुरहान मिर्भेकुम एमोगो तुमारे पास तुमारे रब की तरफ से बुरहान आ गया रोशन दलील आ गई शरापा मुजिजा आ गया तुमारे रब की तरफ से कौन है ये बुरहान है तुमारे रब की रोशन दलील है शरापा मुजिजा एक आयथ में इर्शाब फरमाया तुम्मन ऑ्ल्भी नूर बेशेक आ गया तुमारे पास लगी तरफ से नूर यानि मुहम्मद मुश्टफा सल्लाला अलेहिए वसल्म अल्ला फर्माता है लोगों तुम्हारे पास अल्ला की तरफ से नूर आया एक आर्थ में इर्शाद फर्माया या ऐयोहन नभीयो इन्ना अरसलना का साहिदं वा मुबच्षिरं वा नजीरं वा दायल इल्लाह बेद्निही वा सिराजम मुनीरा ए नभी हमने तुझे शाहिद मुबच्षिर नजीर दायल इल्लाह और सिराजम मुनीर बना के भेजा मेरे तुमारे पास तश्रीफ लाए तो फरमाया ये हमारे रसूल है ये बुरहान है ये नूर है ये साहिद मुबच्षिर है ये नजीर है ये दायल इल्लाह है ये सिराजम मुनीर है और यही रसूल जब अल्ला की बारगाह में गया तो अल्ला ने फर्माया यह मेरी बारगाह में आने वाला मेरा बंदा है इसको समझने के लिए एक मिसाल पेश करो मिसाल बियान करना यह सुन्नत इलाहिया है अल्ला भी मिसालें बियान करता अल्ला फूर्माते तिल्कलाम्सालो नदर बुहालिनाते ला अल्लहुम् यतफक्करून ये मिसाले हैं जो हम लोगों के लिए बियान करते ही ताके वो लोग तफक्क्र करें तो मिसाल से बात बड़ी जल्दी समझ में आ जाती वैसे याद रखना मिसाल को हकीकत से कोई तालुक नहीं होता मिसाल इस वहामों तफ़ीम के लिए बियान की जाती है तो ज़र गवर कीजिए कि कोई बात्षा है बड़ी शान वाला बड़ी अग्मत वाला बड़ा मुत्तकी बड़ा प्रेजगार बड़ा नेको कार अदल इंसाफ करने वाला बात्षा हो वो अपनी वालिदा माजदा की खिद्मत में हाजिर हो तो बताओ वो बात्षा जब अपनी वालिदा के पास जाएगा तो बहसियत एक बेटे के जाएगा या ने बाता जब अपनी वालिदा के पास जाएगा तो बैसियते के बेटे के जाएगा सलाम करने, नियाद मंदी का इजहार करने और मां से दौाएं लेने जाएगा वहाँ अपना रोब औ जलाल दिखाने या अपने इस्तियारात इस्तेमाल करने नहीं जाएगा नियाद मंद बनके सलाम करने जाएगा मां दूर से देखे भी कहेगी सुभान अल्ला मेरा बेटा आ रहा है बात्षा मां के पास पहुँचकर सलाम करेगा मां पुष्ट पर हाथ फेरेगी और दौएं दे ये बताओ कि वही बात्षा जब कौम के पास आएगा तो क्या कौम के पास भी बैसियत एक बेटे के आएगा या कौम के पास बैसियत एक बात्षा के आएगा कौम के पास बैसियत एक बात्षा के आएगा और अगर कौम भी देखकर कहना शुरू कर दे के बेटा आ रहा है बेटा तो बोलो वो قوم लाइक करार पाएगी इसमें कोई सुबह नहीं कि वो गेटा भी है मगर गेटा है अपने माँ बाब का कौम का बादचा है माँ बाधका हक उसको गेटा कहे कौम का हक उसको बादचा कहे बिला तश्मी नभी करीम अलेषसे अल्द ऐसलाम मेरा तुम्हारा हक है आकाओ मौला की अल्ला की बारगा में हाजर हुए तो अल्ला ने फर्माया मेरा बंदा रहा है मेरा ये बंदा है क्योंके रब के बंदे है और मेरे तुम्हारे आकाओ मौला है और सुनी बोलिये नबी करीम अलेश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश्वाइश् आई महभूब तेरे रब की तसंद कोई मुमिन हो इनी सकता जब तक अपने नामलात में तुझे अपना हाकिम नामाने रब के महकूम मेरे तुम्हारे हाकिम रब के बन्दे मेरे तुम्हारे आकाओ मौला दरह गोर कीज़ गे रब की बारगा में हाजर होते थे तो क्या करते थे सजदे हुदूर अल्ला की बारगा में हाजर होकर सजदे करते आज़ी करते जारी करते रोती हैं गिर गिराती है अल्ला की बारगा में हाजर होती हैं तो आज़ी करती है लेकिन जब मखलुकात के पास आते हैं तो उंगली का इसारा करके चांद के दो ठुकड़े करती मालूम हुआ कि उनकी साने आजी भी हक है और साने खुदरत भी हक है रब की बारगा में आजीज है मखलुकात के सामने कादिर रब की बारगाव में आधी और मखलुकाद के सामने कादिर समझने के लिए एक और मिसाल पेश करूए मुलक का बाथ्षा अपने सुबों के वजीरों को बुला लिए कमिशनरों को बुला लिए चारे गुजरा बैखें पुबाई, कमिशनर बैखें बात्षा तक्रीर कर रहा है हुकम दे रहा है ये मामला ठीक करो फुला सूबे में ये मामला ठीक नहीं है फुला सूबे में ये नजम ठीक नहीं है फुला सूबे की हालत दुरुस्त नहीं है ये हो रहा है वो हो रहा है ये करो वो करो सब चुक चाप बैठे लिख रहे हैं और बादसा बोल रहा देखने वाला समझता है कि भई इन वजीरों को तो कोई अख्यार ही निए इन कमिशनरों को तो कोई अख्यार निए तो बोलते हैं नहीं दम नहीं मारते बादसा गरज रहा है सारे स्यार बादशा कोई है तो जो ये फैसला करता है उसने तस्वीर का एक रुख देखा उसने वजीरों और कमिशनरों को बादशा की हुजूरी में देखा तो उसने फैसला कर दिया कि इनको कोई इस्वीर नहीं ये तो दम नहीं मार रहा तो उसने जो फैसला किया ठीक नहीं किया क्योंकि उसने तस्वीर का एक रुख देखा ये बताएए कि वही बजीर और कमिश्डर जब अपने अपने सूबे में आएंगे और अपनी अपनी कुर्सी पर बैठेंगे तो फिर उनके इस्वेराथ जाहिर होंगे या नहीं पिर ये मालूम होगा कि सारे सूबे का इस्वेर इन्हीं के पास अपने सूबे में आकर वो हुकम चलाएंगे और उनका हुकम चले गए तो बाक्सा के सामने वो आजिस थे क्योंके मुती थे लेकिन अपने अपने सूबों में आकर अपनी रियाया के सामने वो हाकिम है बिला तश्वी अपना वाले जब अल्ला की बारगा में हाजिर होते हैं तो सजदा रेज होते हैं गिर गिराते हैं आजी करते हैं जारी करते हैं लेकिन जब मखलुकात के सामने आते हैं तो फिर उनके प्यारात का जहूर होता है फिर वो उंगली का इशारा करके चाल को दो ठुक्रे करते हैं मुर्दों को जिन्दा करते हैं अंदों को बीना करते हैं पत्रों को कलमा पराते हैं जरस्त उनके इसारों से चल कर आते हैं मालूम हुआ अल्ला की बारगा में आजिज होते हैं मखलुकाद के सामने कादिर होती है तो हमें दोनों तरफ देखना चाहिए और यह कहना चाहिए कि उनकी शान आज्जी भी हक है और शाने कुद्रत भी हक है बहर सूरत हुजूर चूँके अल्ला की बारगा में गए तो अल्ला ने बेअब्दही फर्माए इस बेअब्दही के फर्माने में बड़ी हिकमती है चंद मैंने आपके सामने पेश की है चलिए आगे चले क्योंके जिक्रे मेराज जिक्रे मेराज अपने अंदर बड़ी तफ्सील रखता और वक्त है मुक्तसर मोटे मोटे वाकियाद पेश करने अल्ला का ला इर्शाद फर्माता है सुबहान लजी असराब अब्दही पाक है वो जो ले गया अपने बंडे को क्यों ले गया एक किस शान से ले गया दो कहां तक ले गया तीन ये तीन बातें आप हजराद के सामने इक्तिसार के साथ पेश करनी कुटब अहादीथ कुटब तकातीर और कुटब सेयर में जो कुछ लिखा हुआ है उसका खुलासा और नचोड पेश करूँगा और खाथ-खाथ मकामाद पर हवाले भी पेश करूँगा ताकि आप हजराद को मालूम हो जाएं कि ये बात किस जगा लिखी हुई है मौतबर है या गेर मौतबर पहली बात कि अल्ला क्यों ले गया आयत के तर्जमे में आप सुन चुके हैं कि अल्ला ने खुद फरमाया कि हम इसलिए ले गये हैं कि हम उनको अपनी निशानिया दिखाएं आलम मलकूत की फैर कराएं अल्ला ताल्य ने अपनी गद्रत कि अजाए बात अपनी गद्रत की बडी बडी निशनिया दिखानी थी इस वास ते ले गिया फर्मायա निशानियां दिखा आलम मलकूत की सेर कराई किस शान से ले गया सुनो अबना ताला ने जिबरील अमीन को हुक्म दिया जिबरील बहिस्त में जाओ वहां से एक बुराथ ले लो सत्तर हजार फरिष्टा साथ ले लो और मेरे महबूब की बारगाव में पहुंसे मेरे महबूब को मेरा सलामों पयाम दो बुराथ पर सवार करके शानों सौकत से लाओ क्योंके हम उनको सेर कराना और अपनी निशानियां दिखाना चाहते हैं जिबरील अमीन हुक्म इलाही की तामील करते हुए बहिस्त में पहुंचे वहां से एक बुराथ लिया सत्तर अजार फरिष्टा साथ लिया हुदूर की बारगाह में पहुंचे छोटी छोटी बातें छोड़ता हुआ जाओंगा सही बुखारी शरीफ की रिवायत के मताबिक नभी करीम अले सलाथ उसलाम हपीम शरीफ में लेते हुए थे हपीम खाने काबे का वो हिस्टा है जो छटा हुआ नहीं उसमें हुदूर लेते हुए जिबरील आए नभी करीम अले सलाथ उसलाम को अल्ल्ह का सलाम पहुचाया और क्या कहा या मुहमद उन्ह रबक लयत्काः इलाइक ऐ मुहमद सलाथ उसलाम बेशक आप का रब आप का मुश्ताओा है तो बहान अल्लह जरा अंदाजा की जिए जिबरील क्या कह रहे या रसूल आल्लह आप आप का मुश्ताओा है आला हदरत इमाम एहल सुनक मौलाना शाहमद रजा साजले बरेलवी रहमत उल्ला ले इस मकाम पर जूम उठे और उन्होंने दो सेर फरमाई फरमाते हैं तबारक अल्ला हो शान तेरी तुझी को जेबा है बेनायादी तबारक अल्ला हो शान तेरी तुझी को जेबा है बेनायादी कहीं तो वो जोशे लंतरानी और कहीं तकादे विसाल के थे कहीं तो वो जोशे लंतरानी मुशा लैस्राम घर से निकलते हैं पैदल सफर करके तूर पर कौंचते हैं वहां जाकर तकते सवाल दराद करके और ग, अरिनी अंजुरी लई मेरे रम मुझे अपना दीदार दिखा, मैं तुझे देखू, हुकम होता है लंतारानी, मुसा तू हर्गिज नहीं देख सकता, हबीब कहीं जाता नहीं, जाकर सवाल करता नहीं, अल्ला जिबरील को बेखता है, बुराग देके बेखता है, सत्तर हजार सरिष्टा देके बेख और फर्माता है जिबरील, जाओ मेरे हबीब से कह दो, कि ऐए मेरे हबीब, कली मेरे दीदार का मुझताक है, और महबूम मैं तेरा मुझताक है, कहीं तो वो जो से लंतारानी, और कहीं तकावे विसाल के थे, यही समा था कि पेके रहमती, खबर ये लाया के चलिए हदिरत, तुम्हारी खातिर कुशादा है वो, तुम्हारी खातिर कुशादा है जो कली मुपरबंद रास्पे थे, सही बुकारी में अदीश है, कि जिबरील अमीन ने हुजूर का सीना मुबारक चीरा, मेरा की राथ हुजूर का सीना चीरा, याद रखना, हुजूर का सीना मुबारक चार मुबारक चीरा गया, एक उस वक्त, जबके हदरत हलीमा के घर में थे, और उमर शरीफ जाहिर के लिहाद से तीन बरस के करीब दूसरी मरतबा उस वक्त जब अबु तालिब के पाट से और उमर शरीफ बारा बरस के करीब तीसरी मरतबा गार-ए-हिरा में जब सबसे पहली वही आई और चोथी मरतबा मेराच की राद सीना की राद जाए हजरत अन्स बिन मालिक रदी लाद आनों फरमाते हैं सही मुस्लिम स्रीफ की अधीश है जिह हम हुजूर के सीने मुबारक पर जखम के मिन्ने की किगाव के मिन्ने की लटीर और निसां बेखा करते हैं जैसे किसी का सीना कीरा जाए और बाद में पी दिया जाए तो वो निसां बखी रहता है न वो फरमाते हैं हम निसां बेखा करते हैं जड़ा गोर करना जिबरील अमीर ने हुजूर अले सीना मुबारक चीरा दिल बार निकाल दिया दिल गुर्बे फेफडे दिल हुजूर का बार निकाला दिल को भी चीर दिया और आबे जमजम से धोया अब ज़रा गोर करें हुजूर फरमाते हैं जब जिबरील ने मेरा सीना चीरा और मेरे दिल को बार निकाल के चीर दिया तो पहली बात ये है कि खून का एक कत्रा नहीं निकला ये बात यादे कून का एक कत्रा नहीं निकला बताएए मेरा तुमारा सीना को चीर दे और दिल भी बार निकाल के उसको चीर दे तो खून निकलता है या नहीं निकलता है और हुजूर फर्माते हैं खून का इसकत्रा नहीं निकलता है तो जंगे ओहुद में काफिर ने पत्थर मारा हुजूर का दांत मुबारत थोड़ा चूट गया और हुट जखमी हो गया खून मुबारत निकला तो बाज लोग कहते हैं अगर हुजूर नूर थे तो खून क्यों निकला तो हम कहते हैं तुमने निकलना तो देख लिया और ना निकलना देखा ही लिए अगर जंगे उहद में निकला तो शक्के सदर के वक्त नहीं भी तो निकला इसको भी तो देखो अल्ला दोनों शाने दिखाता है कि अगर खून का निकलना उनकी पास बशरीयत की दलील है तो शक्के सदर के वक्त ना निकलना उनके नूर होने की दलील और हम हुदूर की दोनों शामे मानते हैं हम कहते हैं हुदूर बशर भी हैं नूर भी है लेकिन मेरे तुम्हारे जैसे बशर नहीं बेमिसल बशर स्यद बशर, खैर बशर, ऐसे बशर हैं कि ना कोई ऐसा बशर हुआ है ना कियामत तक हो सकता दूसरी बात रहा गोर करो हुजूर फर्माते हैं जिबरीन ने मेरा दिल बार निकाल के चीर दिया और हुजूर फर्माते हैं मैं देख रहा हूँ तीना चीरा हुआ है दिल बार निकाला हुआ है दिल को भी चीरा हुआ है और हुजूर फर्माते हैं बाल बाल में होती है, रूह सारे जिसम में होती है, जिसम के बाल बाल में होती है, मगर रूह हयात का मुस्ताफिर हैड कवातर दिल होता है, रूह हयात का मुस्ताफिर यनि हैड कवातर दिल होता है, वैसे रूह सारे जिसम में होती है, बाल बाल में होती है, मगर उसका सदर मक काम, हैड कवाटर, मुस्तकिर क्या है? दिल, कुनाचे ये दिल का मामला बड़ा नाजिक है, दिल जिसम के अंदर हो, उसकी हरकत में जरा फर्क आ जाए तो बंदा मर जाता है, क्याते हैं हाट फेल होगे, ये जो हाट के स्पेसलिस्ट हैं, डाक्टर हैं इन से कुछो, कि किसी के दिल पर चर्बी चर जाए, या बोज पर जाए, या दबाओ पर जाए, तो हाट फेल हो जाता है, दिल अभी अंदर हो, तो उस पर कुछ दबाओ पर जाए, या उसकी हरकत में फर्क आजाए, तो बंदा मर जाता है, हुजूर का दिल बार निकाला हुआ है, उसको चीरा ह हुआ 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 हु हुजूर की हयात में फरक नहीं आए अब इस मसले को दो चार मिनट में कुरान श्रीफ से पेश करता हूँ आगे बढ़ता हूँ अकाइद के मसले भी बियान हो रहे है इसलाह अमल और इसलाह असलाब के मसले भी बियान होगे सब को ताएगा मेरे दोस्तों वजूर को गरागा और करो अकीदा बनता है कुरान और हदीफ की खबर से अकीदा किसी आलिम के किसी मुबलिग के किसी इमारा इमान है कुरान और हदीफ पर जो बात कुरान हदीफ के खिलाफ है वो काबल कुबूल नहीं अगर कोई इमाम, कोई मुच्तहिद, कोई मुबलिग ऐसी बात करता है जो कुरान अदीश के खिलाफ है तो वो काबले कुबूल नहीं आइमा, मुच्तहिद, उलमा के वोही अकवाल काबले कुबूल हैं जो कुरान अदीश के मताबिक हैं कुरान अदीश की तफ्दीर हैं और कुरान अदीश के खिलाफ नहीं जब आपने ये सुन लिया कि अकीदा बनता है कुरान और हदीश की ख़बर से तो आए सबसे पहले कुरान पढ़िए अल्ला ताला इर्शाद फर्मते वाला तकूलू ले मैं युक्तलू फी सबीलिल्लाह अद्वाद जो लोग अल्ला की राह में कतल हो जाते हैं शहीद हो जाते हैं उनको मुर्दा ना कहो या अल्ला फिर वो क्या है अल्ला ताला इर्शाद फर्मता है बल्याह उन बल्के वो जिंडा है वलाकिल्ला तशौरून लेकिन तुम्हें शौर नहीं तुम उनकी जिन्दगी को नहीं समझ सकते हो सकता था कि कोई जुबान से तो उनको मुर्दा ना कहता है दिल में मुर्दा ही समझता रहता तो अल्लह ताला ने एक आयत और उतारी अल्लह ताला इर्शायत फर्माता है वला तहसा बनन लदीना कोतिलू फी सबीलिल्लाह अमवाता जो अल्लह की राह में कतलो जाते हैं शहीदो जाते हैं उनको मुर्दा गुमान भी ना करो पहली आयत में फर्माया था वला तकूलू जुबान से मुर्दा न कहूं इस आयद में फर्माया वला तफ्टा बनना जुबान पर लाना तो दरकिनार दिल में गुमान भी न करना दिल में ख्याल भी ना लाना के वो मुर्दा है या अल्ला फिर वो क्या है अल्ला तला इर्शाद फर्माता है बल अह्याउन बलके वो जिन्दा है इंदा रब्हिम यर्जकून अपने रब के नजदीक रिजक भी दिये जाते हैं खाते भी ते लिए फरहीन बिमा आताहुम उल्लाहु मिन फदले और अन्ना ने अपने फदलों करम से जो दरजा मरतबा उनको दिया है उपर बड़े खुश भी होते हैं कुरान की इन दो आयतों से थाबित हुआ कि सोहदा जिन्दा बोलो थारे सोहदा जिन्दा जो जुबान से उनको मुर्दा कहे या दिल में मुर्दा समझे वो कुरान का मुन्किर है वो कुरान का मुन्किर है जो कुरान पर यकीन लगता है वो जुबान से भी उनको जिन्दा कहेगा दिल से भी उनको जिन्दा समझेगा अब मैं आपसे पूछता हूँ बताएए शोहदा जब अल्ला की रा में शहीद हुए गतल हुए तो उनके जिसमों से रुएं निकली या नहीं बोलो भई निकली उनके अजसाम कबरों में दफन हो गये या नहीं उनको अपनी कबरों में आराम करते हुए सेंकड़ों बरस हो गये या नहीं मगर अल्ला का ये फर्मान ख्यामत तक आने वाले मुस्लमानों के वास्ते है कि खबरदार उनको मुर्दा गुमान भी नकर थाबित हुआ कि जिसम से रुख का निकलना या जिसम का कबर में चले जाना ये मुर्दा होने की दलील है नहीं, अगर ये मुर्दा होने की दलील होती तो चोहदा के जिसमों से रूएं भी निकली उनके जिसम कबरों में भी चले गया तो फिर यो मुर्दा होने चाहिए आलांके लाँ फ़र्माता है खबरदार उनको मुर्दा गुमान भी ना करो तो थाबित हुआ कि जिसम के रूह का निकलना या जिसम का कबर में चले जाना ये मुर्दा होने की दलील नहीं है चोहदा के जिसमों से रूहें भी निकली उनके अगसाम भी कबरों में गए फिर भी वो जिंदा है इसी तरह अंबिया की रूहें भी कबद हुई और उनके अगसाम भी कबरों में गए मगर इसके बावजूद वो जिंदा है ये कौन कह रहा है मैं नहीं कह रहा है नभी करीम लिए सलाथ उसलाम फरमाते है हुदूर लिए सलाथ उसलाम इरशात फरमाते है अलाम्द याउ भाहियाउन सारे नबी जिन्दा हैं और अपनी अपनी कबरों में नमाजें भी पर्षे इस हदीश को इमाम बेहकी ने हयात अलंबिया में नकल किया अल्लामा इमाम इबन हजर असकलानी साहिब फत्हुल्कारी सरा बुखारी ने सक्ती जिल्द के अंदर लिखा के ये हदीश सही है दूसरी सही हदीश जो इबन माजा श्रीफ के अंदर मौजूद है ये सियासिता की किताब है अजूर अल्हे सलातु स्राम ने इर्शाद फर्माया इन्नलाह हर्रमाल अलार्दे अन्ता कुलाज सादल अंबिया वजूर फर्माते हैं अल्लाह ने जमीन पर हराम कर दिया है नबियों के जिसमों का खाना इसलिए कि अल्लाह का नबी जिन्दा होता है और उसको रिजक भी दिया जाता एहल सुनत व जमात का ये मसलक है कि अंबिया की हयात चो जब सहीदों के बारे में लL Diesel फोर्माता है कि उनको मुर्दा गुमान भी न करो तो जिनकी सहीदों से भी अफजल अल्या है उनको मुर्दा किस तरे गुमान किया जा सकता तो याद रखो अहल सुनत का खीदा ये है कि अंबिया زिंदा बो सारे अंबिया जिंदा है तोहदा जिंदा है और हमारे नभी करीम अले सलाथ उसलाम तो अंबिया के भी सरदार है आपकी जिंदगी सबसे अफजलो आला है इसी वास्थे आला हदरत इमाम एले सुन्नत फरमाते है तु जिंदा है वाला मेरे किसम आलम से छुप जाने वाले मेरे किसम आलम से छुप जाने वाले या रसूल अल्लाव आप हमारी निगाहों से पर्दा फर्मा गए है हकीकत में खुदा की कसम जिन्दा है खुदा की कसम जिन्दा यहां एक बात करता हूँ बाद लोग कहते हैं जी हम भी जिन्दा मानते है मगर आपकी जिन्दगी बर्जखी है बर्जखी जिन्दगी बर्जख जानते हैं एक है न दुनिया आलमे दुनिया एक है आलमे बर्जख और एक है आलमे आफिरा तो कहते हैं हम बर्जखी जिन्दगी मानते हैं दुनिया भी हकीकी जिसमानी जिन्दगी नहीं मानते हैं मेरे दोस्तों जरा गोर करो बर्जखी जिन्दगी तो सब को हासिन है मुमिनों को भी कासिरों को बर्जखी जिन्दगी तो सब को हासिन है अगर आप बर्जखी जिन्दगी को ना मानें तो फिर आजाब कबर और सवाब कबर का मफहूमी गलत हो जाता है तो जो जिन्दा ही नहीं जिसको अजब और सवाब का एसाथ ही नहीं जो जिन्दा नहीं है उसको अजब का एसाथ क्या होगा जो मुर्दा है उसको सवाद तर एकाथ क्या होगा बर्दखी जिंदगी तो सijk so our hasil है हुजूर अल्याशलत सेम के मुटलक रिखिदा ये है कि हुजूर की जिंदगी दुनियवी जितमानी ख्की की जिंदगी है जिस तरह वफात से पहले जिंदा थे उसी तरह अब जिन्दा है आपकी जिन्दगी में कोई फरक नहीं आया बस वो अल्ला का वादा पूरा हुआ रूख कबद हुई मगर आपकी हयात में फरक नहीं आया बाहर सूरत ये जिमनन बात आगई के हुजूर का दिल बार निकाला उसको चीरा आप जमजम से धोया ये ना समझना हुजूर के दिल में कोई नापकी थी या कोई आलूदगी थी जिसको धोदो के दूर किया बलके उलमा फरमाते हैं कि आप जमजम कल्ब शरीव के साथ इसलिए लगाया कि आप जमजम का मरतबा और बढ़ जाए उसकी वरकतों में और इजावा हो जाए कि ये आप जमजम वो है जिसको हुजूर के कल्ब पाक के साथ लगने का भी शरव फासिल है वरना हुजूर का दिल पाक है हुजूर के दिल में किसी किसम की कोई आलूदगी वगएरा नहीं मेरे बजूर को और दोस्तों हुजूर का सीना किसने सीरा बोलो जिबरील दिल बार निकाला जिबरील में आई जिबरील से पूछें कि ऐ जिबरील हुजूर के दिल की कोई बात बताओ तो अन्नामा इमाम इबन हजर असकलानी साहिब फत्हुलबारी शरा बुखारी जलीलुलकदर मुहदिस है उन्होंने हदीश नकल की जाए वो फरमाते हैं जिबरील अमीन ने कहा कि जब मैंने हुजूर का दिल बार निकाला तो मैंने हुजूर का दिल देखा जिबरील फरमाते हैं कल्बन सदीदन ही है आइनाने तुब से राने वकी है उजुनाने तस्मान जिबरील अमीन कहते हैं जब मैंने हुजूर का दिल बार निकाला और उसको देखा तो हुजूर का दिल हर कजी और हर चेड़े पन से पाक था और हुजूर के दिल में दो आँखें थी देखने वाली और दो कांखें सुनने वाली अब मसला समझ लो हुजूर जिस तरह आगे देखते थी उसी तरह पीखे क्यों? ये सर की आंखें बंद होती थी दिल की आंखें खुली होती दिल की आंखों से आगे पीसे देखती जिस तरह दिल की रौश्री में देखते थे उसी तरह राद के अंधेरे में राद के अंधेरे में किस आंखों से देखते थे दिल की आंखों हैं हदीश रीम में आता है सही बुखारी की अधीश है बाद मरतबा हुदूर इसा की नमाज पढ़कर तश्रीव ले जाते हैं और जाकर सो जाते हैं तहजुद के वक्त उठकर बगएर वुजु के नमाज पढ़ना शुरू करें कभी कभी जब पिशाब मुबारत की हाज़त होती तो फिर तो वुजु करते हैं और जब हाज़त ना होती तो बगएर वुजु के नमाज पढ़ना शुरू करते हैं एक दिन मौमिनों की माँ हदरत आश्या सिद्दीका रदी अल्लाह ताला नहाने अर्द किया या रसूल आप तो गैज़ते हैं मैंने आपके सांस की आवाज सुनी आपपर नीट का गल्बा हो गए अपर नीट से वुजु तोड़ जाता है और हुजूर आपने वुजु नहीं किया और रमाज पढ़ना शुरू करती है नीट से तो वुजु तोड़ जाता है खुजूर अल्यट सुन्सरा मिर्शाद परमाती है या आईशा तो एई आईशा इन्ना है नयतना माने वला यना मुकल्बी एई आईशा ये मेरे सर की आँखे सोती हैं मेरा दिल नहीं सोता मेरा दिल बेदार रहता है तो जब दिल बेदार तो दिल की आँखें भी खुली होई हैं दिल के कान भी सुनते हैं तो फरमाया के मैं तुमारी तरह गासिल नहीं हो जाता बेश नहीं हो जाता मेरी नीट तुमारी नीट जैसी नहीं है मैं नींद की हालत में भी सब कुछ देखता हूँ और सब कुछ तुनता हूँ इस वाश्ड़ से मेरी नींद मेरा वुदू नएं तोड़ती दिल की भी आंखे होती है दिल के भी कान होते हैं याद रखियों हैं? दिल भी देखने वाले दिल बीना भी होते हैं दिल अंडे भी होते हैं पुरांँ श्रीप में लगते हैं लगते हैं इन्नाहा ला तामल अबसारो वलाकिं तामल गलूब अल्टी फिस्सुदूर उनकी ये सरकी आखे तो अंडी नहीं दिल अंडे हैं सीनों के अंदर हैं मालुम हुआ सीनों के अंदर दिल अंदे भी होते हैं तो दिल बीना भी होते हैं और या अल्ला दिल की आंखों से देखते हैं चुनाँचे दुनिया की तो आदत यह है कि देखने के लिए आंख खोलते हैं अल्लावाले देखने के लिए आँख बंद करने से ये सर की आँख बंद कर लेते हैं दिल की आँख से देखते हैं उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इस्क करते हैं बंद आँखों को दीदार के लिए लोग देखने के लिए आँख खोलते हैं ये बंद करने से बाहर सूरत हुजूर अले सुलाथ असलाम का सीना मुबारक्चा किया गया फिर जिब्रील ने दिल को अंदर रखके अपनी जगा पर यू हाथ बेरा सीना बिलकुल जोड़ गया रसं मिल गया बुराक हाजिर कर दिया गया बुराक क्या था वो एक नूरानी और रूहानी जानवर था जिसके मुतालक अधीसों में आया है कि वो गड़े से कुछ बड़ा और खच्चर से कुछ छोटा था मूँ उसका इंसानों जैसा था बाकी वजूद गोड़े जैसा था और उसके तोनों पैलुओं पर दो पर थे वो उड़ता था और उसकी रफ़तार कितनी थी नभी करीम अले तुछ राम इर्शाद फरमाती है जहां उसकी नजर की इंतहा होती थी वहां उसका पहला कदम होता था मुनतहाए नजर पर कदम रखता था इसी वास्टे उसका नाम है बुराक जिसका मादा है बर्क बर्क कहते हैं बिजली को ये जो बिजली इनसानों की इजाद की हुई है इसकी रफ़तार आप जानते हैं कितनी एक लाख छ्यासी हजार मील फीस हैकन मिनट नहीं सैकन मिनट का साथमा हिस्टा एक मिनट के साथमे हिस्टे में ये राद ये बर्क ये बिजली जो इनसानों की इजाद की हुई है एक लाख छ्यासी हजार मील का फासला तै करती है तो जिसको रब ने बेजा था वो तो बुराक था तो उसकी रफ़तार का अंडादा कर लो पहले हम जब ये बुराद की बात बियान करते थी तो यहूदी इसाई काफिर वगएरा हस्ते थी मज़ा करते थी लेकिन साइस जो जो तरकी कर रही है इसलाम की सदाकत का इजहार हो रहा है बो अगर अमरीका और रूस वालों के बनाये हुए तैयारे और राकट चंद मिंटों में सारी दुनिया का चक्कर लगा सकती है लाखों करोडों मीलों का फासला तैय कर सकती है तो रब का राकट नहीं तैय कर सकता रब का तैयारा नहीं कर सकता अरे बुराक रब का बनाया हुआ तैयारा है रब का बनाया हुआ राकट है नभी करीम की सवारी के लिए अल्दा ने अपना बनाया हुआ नूरानी रूहानी तैयारा और राकट भेजा तो उसकी रफ्तार का हाल आप सुन चुके हैं حضورﷺ बर्माते हैं जहां उसकी नजर की इंतिहा होती थी वहां उसका पहला कदम होता मेरे बज़र्गों दोस्तों नभी करीम आले सलाथ उस्लाम बुराग पर सवार हुए जिबरील अमीन ने रिकाब पकड़ी जितमे पैर डालती मीकाईल ने महार लगाम पकड़ी जरा अंदादा करो जिसकी रिकाब जिबरील पकड़े जो सारे फरिष्टों का सरदार है उस सवार की अजमतों का क्या आलम हो नभी करीम आले सलाथ उस्लाम बुराग पर सवार है जिबरील ने रिकाब पकड़ी हुई है मीकाईल ने महार सामी हुई है सत्तर हजार फरिष्टा बरहतीबन के इर्द गिर्द है ये नूरानी बाराद मस्जद हराम मक्का मुकर्रमा से मस्जद एक्सा की तरफ चले आन की आन में मस्जद एक्सा आगई कितना फासला है चालीस मन्जिद तक्रीबन आठ सो मील बुराक ने एक आन में वो फासला तै किया राप्ते की एक बात सुनो सही मुस्लिम शरीफ के अंदर अधीश मौजूद है नसाई के अंदर भी मौजूद है सही हदीश पाक हुजओर आल में रिशाद फर्माते है मरर तो बे करे मुसा हम मस्जद एक्सा जाते जाते मुसा आल में की करें के पास से गुज़रे हुजओर फर्माते है फैदा हुब काli मुईसली फी करेही जो ही हमने देखा तो क्या देखा कि मुसा अपनी कबर में खड़े होकर नमाज पढ़ रहे जरा गोर करो वजूर अले स्लाप पुस्वाम ने सारे रफ्टे की तफसील बयानने की कि रफ्टे में क्या क्या आया हम कहां कहां से गुजरे क्या क्या देखा इसको खास तोर पर बियान किया तो बॉलो इसके बियान करने में कुछ हुकमतیں हैं या नइ बड़ी हुकमत हैं मगर दो मैं आर्ज करता हू एक हुकमत यह थी खुजूर ने अपनी उम्मत को बताना था कि ऐैं मेरी उम्मत वो मुसा जो मेरी विलादत से तकरीबन दो हजार साल पहले इंतिकाल कर चुका है आज भी अपनी कबर में खड़े होकर नमाज पड़ता है तो इससे तुम खुद ही अंदादा कर लेना कि जब कलीम उल्ला की ये शान है तो हबीब उल्ला की क्या शान है हुदूर ने अपनी उम्मत को ये बताना था कि अल्ला के नबी जिन्दा होते हैं अपनी कबरों में नमाजें परते हैं जैसा कि मैं आपके सामने बयान कर चुका हुदूर ने अपनी उम्मत को ये बताना था कि है मेरी उम्मत जान ले कि नमाज किस कदर महभूब मतलूब और मरगूब चीद है कि अल्ला के नभी कबरों में जाकर भी नमाज नहीं छोड़ते जहां के उन पर नमाज फर्द भी नहीं होते अल्ला के नभी तो कबरों में जाकर भी नमाज नहीं छोड़ते जहां के उन पर नमाद फर्द भी नहीं है तो अगर तुम लोग यही नमाद छोड़ दो जहां के तुम पर फर्द है तो किस कदर अफ्सोर थी है हुदूर ने अपनी उम्मत को नमाद की अहमियत बतानी थी के नमाद अल्लावालों के नबी किस कदर महबूब और मतलूब चीज़ है कि अल्लावाले कबर में जाकर भी नमाद नहीं छोड़ते बोलो कबरों में उन पर नमाद फर्द है नहीं मगर वो क्यों पढ़ती इसलिए के नमाद में उनको रुहानी लज़त आसल होती काना होने पाए उसका हसूल बराबर जारी रहे और हम उसी तरह मुशाहिदे में घर करें और याद रखना अंबिया भी अपनी कबरों में नमादें परते हैं और ओलिया किराम भी अला कदरिल मरातिव अपनी कबरों में नमादें परते आउलिया अल्ला भी पर कर देखो उसको पर कर देखो अल्लावाले भी यहां तक के देवंद के सदर मदर्रिस मौनवी अन्वर्शाथ साभ कश्मीरी उन्होंने बुखारी की शरा लिखी है फैद अल्बारी शरा बुखारी मेरे पास मुझूद है वो लिखते हैं अंबियाए किराम और अवलियाए किराम अपनी कबरों में नमाजें भी पड़ते हैं रोजे भी रखते हैं कुरान की तिलावत भी करते हैं हर साल हज भी करते हैं तो मेरे दोशतों बज़र को मैं ये बताना चाता था कि अल्लावाले तो कברों में जाकर भी नमाज नहीं छोड़ते हैं जहां के उन पर नमाज हैं फर्द भी नहीं हैं और हम अगर यहीं छोड़ तें जहां के हम पर फ्रद है, तो ये किस कदर अफसोष की जहा है? अरे वो तो कبرों में जाकर भी कुरान की तिलावत करते हैं, और हम अगर यहां कुरान ना पढ़ें, तो किस कदर अफसोष की बात है? हमें नमाज की पाबंदी करनी चाहिए और कुरान करीम की तिलावत भी करनी चाहिए इन्शाल्ला हुल अजीज आगे चलकर भी नमाज के बारे में एक बड़ी आहम चीज़ आ रही है वहां भी कुछ हर्श करूँ हुजूर अलेख सलाथ सलाम मुसा अलेख सलाम को कबर में खड़े होकर नमाज परते छोड़ गए देखो क्या फरमाया खड़े होकर नमाज परते ये खड़ा होना भी जिसमानी जिन्दगी को चाहता है क्यों भी खड़ा होना ये जिसम का काम है ये रू का यह समका काम है ना तो हुदूर्ण मुलमाते हैं खड़े होकर नमाज बढ़ रहे हुदूर्ण उनको कबर में नमाज बढ़ता हुआ छोड़ गए जब मस्जद एक्सा में गए तो क्या देखा कि आदम आलेहिस्सलाम से लेकर ईसा लेहिस्सलाम तक सारे नबी मौजूद है और उनमें मुसा लेहिस्सलाम भी मौजूद है अब दरा सोचो तास्ब, फिरकावंदी, जिब को छोड़ कर सोचिए खड़ा ताला ने अकल दी है, शौर बक्सा है कि नबी करीम लेहिस्सलाम तो बुराक पर गए मौजद अक्सा में मुसा लेहिस्सलाम कौन सी सवारी पर पहले ही पहुँच गए एक दूसरी बात ये सोचो कि वो जो कबर में खड़े होकर नमाज पर रहे थे उस नमाज को पूरा करके गए या तोड़के ही भाग निकले अगर कहो पूरा करके गए तो हुजूर फरमाते हैं वो खड़े हुए थे पता नहीं कौन सी रकट थी अगर आखरी रकट भी हो तो वो तो खड़े थे कड़े होने के बाद रुकू, रुकू के बाद कौमा, फिर सजदा, फिर जलसा, फिर सजदा, फिर कादा, फिर खुरूज बे सुने ही, यानि सलाम फेर के मस्जद नमाज से निकलना, इसमें तो वक्त लगता है, और हुजूर तो मेराज करके भी जब वापस आए तो जंदीर हिल रही थी, और बिस्तरे की साथ गरम थी, तो हुजूर तो बुराग पर गए, मुझस आले इसलाम का उनसी सवारी पर पहले ही पहुँच गए, और फिर कबर से निकले कैसे, और ये बताओ, जब मस्जद अक्सा में थे, उस वक्त अपनी कबर में भी थे या नहीं थे, क् जिनका इंतिकाल नहीं हुआ जैसे ईसलाम वगएरा वो भी थे, जिनका इंतिकाल हो चुका है उनके मतलक सोचो, कि वो अपनी कबरों से कैसे निकले, और जब मस्जद अक्सा में थे, अपनी कबरों में भी थे या नहीं थे, क्या उनकी कबरें खाली हो गई थी, और आगे चलकर आप सुनेंगे, हुदूर जब इनको मस्जद अक्सा में छोड़कर आगे आत्मानों में गए, तो इन नभीयों में से बाद नभी आगे आत्मानों में मौजूदू है, अलागे उस रात आत्मानों के दरवादे सिर्फ हुदूर के लिए खुल रहे, तो बताओ वो आत्मानों में कैसे पहुँच गए, तो मियां सुनो, ना कबर से निकलने का सवाल है, ना नमाद पूरी करके या तोड़कर भागने का सवाल है, उस वक्त वो नभी अपनी कबरों में भी थे, मस्जद अक्सा में भी थे और आत्मानों में भी, ये नभी का मोज़ज़ और करामत है, कि वो एक ही वक्त में तीन क्या तीन हजार मकाम में मौजूद होना चाहे तो हो सकता है, और मैं कहता हूँ, ये मसला आज कल समझना बड़ा असान हो गया है, तेली वीजन को देखें, एक बंदा तेली वीजन अस्टेशन पर बैठके बोलता है, आप उसको हजार ह मकामात पर देखते हैं, यानि, जब माधियात का ये आलम है, तो रुहानियात का क्या आलम होगा, अरे ये अल्लावाले अपनी कबरों में भी मौजूद होते हैं, और हजार हा मकामात पर भी जल्वगर हो जाते हैं, चुनाँचे नभी करीम अले सलाथ अपने जिसम अन्व के साथ मदीने में हैं, और अपनी नूरालियत के साथ हर मौमिन के सीने में हैं, चुनाँचे अल्वगर हो, जब में पहुँदे हैं, अज़ आदम ता इसाँ, अलेहम अस्तला तो ऑस्तला में, तब बंदे करें, ये सारे नभी क्यों मौजूद हैं, अन्ल्ला ने इनको क्य जम्गिया कि इसलिए कि नभी करीम अले स्व greatness झार का इसिक्बाल करें और हुजुर की एकतिदा करके और हुजूर को अपना इमान्त किए और वो जो अउस्थ अहडि seperti प्र स्वोड था लतौ मिनुन नवही आन्लाने सारे प्रवियों से अहट लिया था वे सुवा अपना नबी रसूल माँते सारे नबी सफ liberalे खड़े हैं حुजूर अलही सलात उसलाम भी पहली सहाँ में जा कर खड़े हो इमामत का मुसला अभी खाली इमामत का मुसला अभी खाली आज पता चलेगा कि इन नम्यों का इमाम कौन बनता है आज पता चलेगा ये सारे नभी किसके मुक्तदी बनते है ये सारे इमाम किसको अपना इमाम मनते है आज तो खलील उल्ला भी मौजूद हैं कलीम उल्ला भी मौजूद हैं आज पता चलेगा जिब्रील अमीन ने नबी करीम अले सलाथ उसलाम का हाथ पकड़ के आगे कर दिया कहा या रसुल्ला इमाम अलंबिया आप सेद अलंबिया आप है मेरे बज़र्गों और दोस्तों मेरे तुम्हारे आका और मौला बे बसों के बस और बे कसों के कद तूटे हुए दिलों के सहरे आका हमारे अहमद मुझतवा हदरते मुहमद मुझतवा सल्लाथ ताला आले वसल्म इमाम बनके आगे खड़े हो गए और सारे नबी मुक्तवी बनके पीछे खड़े हो गए नमाज अक्सा में था यही सिर राया हो मानी ये अवल आखिर नमाज अक्सा में था यही सिर राया हो मानी ये अवल आखिर के दस्त बस्ता हैं पीछे हादिर जो सल्तनत पहले कर गए थे वो दस्त बस्ता हैं पीछे हादिर जो सल्तनत पहले कर गए थे और एक बुदर को फरमाती है अकसा में जमात नबियों की देखी तो फरिष्टे बोलु थे अकसा में जमात नबियों की देखी तो फरिष्टे बोलु थे क्या खूब जमात होती है क्या खूब इमामत होती है सुभान आल्ला कैसी शानदार जमात है सारे यी नबियों सारे यी नबियों क्यों नहों ऐसे इमाम के ऐसे ही मुक्तबी होने चाहे और ऐसे मुक्तबियों का ऐसा ही इमाम होना चाहे जमात बेको कितनी शानदार है और इस जमात का इमाम कितना शानदार है हुजूर ने जमात कराई जमात के बाद अंबिया का खुशूसी इजलास हुआ तारे नबी बेंगे उस इजलास में अंबिया ने खुत्बे पड़े जो जो अल्ला ताला ने उनको दर्जा मरतबा दिया जो उनको इनाम और इक्राम अता फर्माया उनों ने उसका बेंगा इस तरह हुजूर ने जब अपने खसाइस और अपने फ़दाइल बियान किये तो हदरत इबराहीम खलीलूला अल्ही सलातु सलाम उठे और उठकर कहा है गिरोह अंबिया तुमने भी अपने अपने फ़दाइल बियान किये लेकिन जो दर्जा मरतबा हदरते मुहम्मद सलल्लाहु अल्ही सल्लम का है वो किसी का ने ये सबसे आला है सबसे बाला है ये सब पर बुलंद मरतबा रखते हैं सब पर तोकियत ले गए देखो अंबिया का इस्तिमा है एक लाग चोबीस ख़दार या जितने भी नबी है बोलो उनमे हुजूर ने खुद अपने फ़दाइल अपनी शान बियान की या नहीं की अंबिया के इस्तिमा में अंबिया के जलसे में حضور نے خود اپنے فضائل بیان کیے کہ میں رحمت للعالمین ہوں میں ساری کائنات کا رسول ہوں میں اول و آخر ہوں اور میں خاتم النبیین ہوں میں اللہ کا حبیب ہوں حضور نے خود اپنی شان بیان کی یا نہیں کی اور اسی انبیاء کے جلسے میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے حضور کی فضیلت و شان کے ڈنکے بجائے کہ حضور سب سے افضل ہیں سب سے عالی ہیں معلوم ہوا جلسہ کر کے اجتماع میں حضور کی شان بیان کرنا اور حضور کے فضائل بیان کرنا یہ خود حضور کی سنت حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی سنت حضور نے نبیوں کے اجتماع میں اپنی شان بیان کی حضرت ابراہیم نے حضور کی شان کے ڈنکے بجائے ہم بھی جلسہ کرتے ہیں میلاد کا تو اس میں کوئی ناچ گانا نہیں کرتے کوئی ڈھول نہیں بچاتے حضور کی شان بیان کرتے حضور کے فضائل بیان کرتے حضور کے عصاف بیان کرتے قرآن و حدیث کے احکام بیان کرتے مسائل بیان کرتے اور یہ مسائل بیان کرنا حضور کی شان بیان کرنا یہ ضدت نہیں ہے بلکہ یہ خود حضور کی سنت ہے حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی سنت ہے یہ رب کی سنت ہے اللہ نے قرآن میں اپنے حبیب کے فضائل بیان کیے یا نہیں کیے इसी तरह सहाबा भी हुजूर के फदाइल सुनते हदरत इमाम असनु सैन के मामू हदरत हिंद बिन अबी हाला उनके मतलक मशूर था कि ये नभी करीम की शान बयान करते है नभी करीम के अवसाफ बयान करते है तो हदरत इमाम असनु सैन और दूसरे से अबा उनके पास आते थे और कहते थे हमें रसूल उल्ला की शान सुनाओ हमें रसूल उल्ला की अवसाफ सुनाओ तो वो इसी नाम से मशूर थे कि ये वस्ताफे रसूल है इनका काम क्या है हुदूर के अवसाफ बियान करना حضور کی شان بیان کرتے तो उसे अबाएकराम आकर बैठते और उनसे कहते हुज़ूर की شان सुनाओ तो वो सुनाते हुज़ूर के फजाइल हुज़ूर के अवसाफ बियान करते और फिर सबसे बड़ी बात ये है जब तक नभी करीम अले सलाथ उसलाम को सबसे ज़्यादा प्यारा ना समझे आदमी मौमिन नहीं बन सकता ये ठीक बात है या नहीं माँ बाप से उलाद से बहन बाईयों से बीवी बच्चों से अपनी फैमली से माल से तिजारत से कारोबार से और अपने घरबार से पसंदीदा मकानों से यहां तक कि अपनी जान से भी जब तक ज्यादा प्यारा रसूल उल्ला को ना समझा जाए आदमी मुमिन नहीं बनता मालूम हुआ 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 हुदूर की शान बियान होती हुदूर का जिकर होता है महबत वालों का दिल घुल्चे की तरह खिल जाता है उनके चेरों पर खुशी और मसर्णत के आसार होती है और बाद लोग हुदूर का जिकर सुनी नहीं सकती حضور کی شان بیان ہو تو سنتے نہیں उटके चले जाती मालूम हुआ उनके दिल में महबत नहीं है महबत वाला तो महबूब का जिकर छोड़के कभी जाता ही नहीं क्योंके उसको सबसे ज़्यादा जिकर महबूब होता है इसलिए के जिकर उसके महबूब का होता तो मैं हर ये कर रहा था हुदूर ने अंबिया के जलसे में अपनी शान बियान थी अपने फजाईल बियान थी मेरे दोस्तों बजर्गों अंबिया एकिराम के अजीम शान इस्तिमा में हुदूर की फजीलतों शान के देंके बजए सारे नबियों ने तस्लीम किया कि ये सबसे अफजल सबसे आला है अल्ला का शुकर करो करोर करोर शुकर करो कि अल्ला ने हमें उस नबी की उम्मत में पैदा किया जरा सोचो ना अगर अल्ला हमें जानवर बना देता अगदा बना देता भोडा बना देता बनाया उनूने क्या कर लिया है यफालुल्लाहुमायसा वो जो चाथा है करता तो अगर हमें जानवर बना देता के लो गोड़ाी भना देता और हम गाड़ी के आगे लगे होते और गाड़ी पर छे साथ आदमी बेटे होते اور साथ कोचวان डंडा लेके बाठा होता और हमें गारी खेंच्नी पढ़ती और आगे आजाती चड़ाई और जब गारी न खेंची जाती तो उपर पढ़ते डंडे तो होशा आ जाती तो अल्ला जाती कितना एसान है कि उसने हमें इनसान बनाया इंसान अश्रफूलमखलूगाश बालकद कर्रमना बनी आदम आिने हमने आदम की uलाद को मकर्रम बनाए लेकिन अगर अगर अल्या अगर आदम्साहिए और पैदा करदेता यहूदीयों के घर तो हम भी यहूदी होते कि साइयों के गर पैदा कर देता तो हम भी साइयों के इंदू सिखों के गर पैदा कर देता तो हम भी इंदू सिखों होते काफिरों के गर पैदा कर देता हम भी काफिर होते उसका कितना इसान है कि उसने हमें मुसल्मानों के गर में पैदा किया यानि मुसल्मान बनाया इन्सान बनाया और मुसल्मान बनाया क्योंकि ये जो काफिर हैं अगर्चे शक्लों सूरत के इतबार से इन्सान है मगर हैवानों और जानवरों से भी बत्तर है ये मैं नहीं कहता है कुरान पर के देख देख आुलाई काला नाम वलहुमागल ये लोग तो हैवानों जैसे हैं? नईंसे भी बतकर उंसे भी ज़दा कूमरा है तो अगर्चे शक्ल उ सूरत के इतबार से इनसान है मगर हैवान से बतकर तो आल्ला का कितना करम है? उसने इनसान बनाया اور مسلمان بنایا اور مسلمانوں میں بھی تو کئی قسم کے لوگ ہیں گرر گیاں کئی سے عبا کو برا کہتے عبا اکرام کی شان میں گستاخیاں کرتے کئی اہلِ بیتِ ا33 کی شان میں بے عدوییں گستاخیاں کرتے کوئی نبیوں ولیوں کی شان میں بے عدوی گستاخی کرتا ہے اللہ کا کتنا احسان है کہ اس نے انسان بنایا مسلمان بنایا اور پھر اپنے محبوب کا غلام बनाया तो मियां अल्ला का लाख लाख शुकर अदा करो सारी उमर अल्ला का शुकर अदा करते रहो शिरीनिया बांते रहो जलसे करते रहो जुरूद असलाम के हदिये पेश करते रहो तो हक अदा नहीं हो सकता जितना अल्ला का हम पर एसान है और उसके रसूल का करम है सुल्ल लाह टाला अलेह वस्वाद तो मेरे बजर्गों और दोस्तों मैं यह अर्च कर रहा था कि हमारे नभी इमाम अलंबिया अफजल अलंबिया स्यद अलंबिया अल्ला का लाख लाख शुक्र है कि अल्ला ताला ने हमें उस नभी की उम्म्त में पैदा दी चलिए आगे चले अल्ला फुर्माता अल्लदी बारकना हवला हु वो महजद एक्सा जिसके इर्द गिर्द हमने बरकते रखी हैं ये भी मसला काबल गौर है अल्ला फुर्माता है बारकना हुला हु जिसके गिर्दा गिर्दा हमने बर्कतें रखी है अंदर बर्कतों का जिकर है क्यों भी बोलो अल्ला ने फरमाया कि हमने अंदर बर्कतें रखी है नहीं गिर्दा गिर्दा मस्जद के अंदर तो बर्कतें होती है और वो मस्जद तो बड़ी मुकद्स मस्जद है जिस मस्जद में एक नमाज पढ़ने से पच्छास अजार नमाज का सवाब मिलता है मस्जद ए अक्सा शरीफ तो उसके अंदर कितनी बरकते हैं? बड़ी बरकते है लेकिन अल्ला फूर्माता है बड़ी तो बाध लोगों ने लिखा के वहां अंगूर होते हैं तो बहुन को अपनी बरकते हैं बाध कहते हैं खजूरे होती है बाध कहते हैं जैतू्न होता है नएं बिलाशुपा इनको भी बरकते कहलो दुन्यावी लियाट से दुन्यावी चीज़ों के साथ तालुक रखते हुए बिलासुबा अल्ला की बरकतें कहले लेकिन इनके साथ साथ एक और बरकतें हैं जिनको मुफस्रीन ने लिखा है वो क्या है अंबिया किराम अलेहिमुस्स्लातु अस्सलाम के मजारात मदफन क्योंके महजद एक्सा के इर्दगिर्द हजारों नभीयों की कबरे और वो महजद के अंदर नहीं है बलके इर्दगिर्द तो मुफस्रीन फर्माते हैं बारकना से मुराब अंबिया किराम के मजारात और उनके मदफन है अल्ला ने अंबिया के मदारात को अपनी वरकतें फर्माया क्योंके वो महजद एक्सा के इर्द गिर्द है इस सिल्सले में मैं सिर्फ एक बातर्ज करके आगे बढ़ता हूँ अल्हम्दलिल्ला इस मजमे में बहुत से ऐसे दोस्त बजर्ग बैठे होंगे जिन्होंने हाजी किया हुआ है बहुत से हाजी बैठे हुए क्यों भी है ना हाजी साहिबान बोलो बैत उल्ला श्रीफ के पास एक मकाम है जिसका नाम है मकाम इबराही वो मकाम इबराहीं क्या है कोई हाजी साहिब बताए मैं बता देता हूँ मैं भी आजी हूँ वो एक पत्थर है जिस पत्थर पर हदरत अबरहीम अलेशलाम के कदम का निशान है ठीक कह रहा हूँ या गलत मकाम अबरहीम क्या है पत्थर मकाम के माने खड़े होने की जगा حضرت ابراہیم علیہ السلام एक पत्थर पर खड़े हुए थे खामे काबे को तामीर करते हुए तो अल्ला की हुकम से वो पत्थर आपके पैर के नीचे नरम हो गया और आपके कदम का उस पर निशान पढ़ गया वो पत्थर वहां रखा हुआ है उस पत्थर का नाम है मकाम इбराहीम अल्ला कुरान पात में इर्शायत फरमता है वाटत्थ ओ मिन मकाम इбराहीम मुसला मकाम इбराहीम को नमाज की जगह बनाओ यानि वहां नमाज पर खड़े सारा हरम है पाक बादी है मगर अल्ला फर्माता है नमाज वहां परो वहां नमाज पढ़ने में ज्यादा सवाब मिलता है मकाम इबराहिम के पास नमाज पढ़ने से ज्यादा सवाब मिलता है इसी वास्ते इमाम वहां खड़ा होता है इमाम नमाज पढ़ाता है तो मकाम इबराहीम के पास उसका मसल्णा हो वहाँ दौा भी ज्यादा कुबूल होती जिन मकामात पर दौा ज्यादा कुबूल होती है उन मकामात में एक मकाम मकाम इबराहीम आप जरा सोचो खुदात आला ने अकल दी है शौब बख्ष है सोचो कि वहां वो पत्थर है जिस पत्थर पर हदरत अबराहीम के कदम का निशान है कदम नहीं बलके कदम का निशान तो जिस जगा उनके कदम का निशान है जब वो जगा इतनी बाबरकत है तो जहां सर से लेकर पैर तक वो खुद पड़े हुए हैं वो जगा बाबरकत नहीं समझ में आई बात अरे वहां तो उनके कदम का सिर्फ निशान है हजारों बर्स पहले उन्होंने कदम रखा और उठा लिया अब सिर्फ कदम का निशान रह गया तो जहां उनके कदम का निशान है जब वो जगा इसकदर बाबरकत है तो जहां वो खुद आराम फरमा है सर से लेकर पैर तक वो जगा किसकदर बाबरकत है तो ये अल्ला वाले अपनी कदमों में आराम फरमा है तो इनकी कबरें कितनी बावरकत हुए जबके इनके कदमों का निशान इतना बावरकत है तो इनकी कबरें कितनी बावरकत होंगी जिन कबरों में ये खुदाराम फरमा है इसी वास्ते ल्लाव फरमाता है अल्लदी बारकना हुलाहू वो मस्जद अक्सा जिसके इर्द गिर्द हमने अपनी बरकतें रखी हैं और वो बरकतें हैं अल्ला की अल्ला के नबी और अल्ला के नबियों के मजारात चलिए साब आगे चले वोही दूला है वोही सवारी है वही बाराती है अब ये नूरानी बारात मस्जद अक्सा से आगे चली आसमानों की तरफ मस्जद अलहराम से लेकर मस्जद अक्सा तक का सफर जो है इसको कहते है असरा और मस्जद अक्सा से आगे का सफर जो है उसका नाम है मेराज हुजूर की मेराज अब शुरू हुई नभी करीम बुराग पर सवार हुए ये नूरामी बारात आस्मान की तरफ चली आन की आन में पहला आस्मान आ गए जब पहले आस्मान पर गए तो क्या देखा कि हज़रत आदम अला नभी नाब आलेह सलात वस्सलाम बेखे उते उनकी कुछ अछलाद उनके दाईं तरफ थी और कुछ बाईं तरफ जो दाईं तरफ थे वो जन्नती थे और जो बाईं तरफ थे वो दोज़गी तो बाईं तरफ वालों को देखकर हंते खुश होते और बाईंतर वालों को देखकर रज्जूर और मगमूम हूँ जो ही उन्होंने नभी करीम अले सलाथ असलाम को देखा मरहबा मरहबा कहके उठे खुजूर अले सलाथ असलाम ने आगे बरकर सलाम किया मुलाकात फर्माई पहले आसमान की सेर की अजाएबाद देखे दूसरे पर गए दूसरे पर गए तो हदरत इसा और हदरत यहिया अलेहिम सलाम तीसरे पर हदरत यूसुफ चौथे पर हदरत इद्रीस पांच्वे पर हदरत हारून स्टे आसमान पर गए तो फिर मुसे अलेह heavierं और साथवे पर गए तो हदरत prototypes अबराहीث आला के हुजूर जिस आसमान के पास जाते थे जिब्रील अमीन साथ थे तो आसमान का फरिष्टा कहता कि कौन है जिब्रील अमीन चीब्रील हूँ तो मरे साथ कौन है तो वो कहते हैं मेरे साथ अल्ला के नभी हधरते अहमद स्लिल्लाई अल्याई विसल्द तो वो फरिश्टा कहता हाँ मुझे इनी के लिए दर्वादा खोलने का हुकम है किसी और के लिए नहीं तो मैं पहले इशारा कर चुका हूँ कि उस दिन दर्वादे सिर्फ हुजूर के लिए खुड रहे थी और आप सुन चुके कि पहले नभी करीम महजदी अक्सा है तो मुझे अल्याई स्लिल्लाई को कबर में नमाज परता हुआ छोड़ा है अब उन नभीयों को महजदी अक्सा में छोड़कर आगे गए तो उन मेंसे बाद नभीय असमानों में मअजुदा मूसा लेजसलام चट्य असमान पर बैखे वो और अबराहीम अशलام सात्वे असमान पर अल्लाध तालाशनने इन नभीयों को इन आसमानों में क्यो खड़ा किया علماء فرماتے ہیں یہ سات آسمان جو ہیں یہ عرشِ معلہ کی سات سیڑھیاں ہیں سات آسمانوں کو عرشِ معلہ کی سات سیڑھیاں سمجھو تو اللہ نے ہر سیڑھی پر نبی کو کھڑا کر دیا کہ میرا محبوب جس سیڑھی پر قدم رکھے آگے استقبال کرنے والا موجود اسی واجتے سارے نبی مرحبا مرحبا کہہ کے استقبال کر رہے ہیں लुमिया सातु आसमानों के उपर एक मकाम है जिसका नाम है बैतुलमामूर ये फरिष्टों का कबर है बैतुलमामूर से आगे एक मकाम है जिसका नाम है सिदरतुलमुन्तहा सिदरतुलमुन्तहा के पास जन्नत है हुदूर ने जन्नत को भी देखा Allah تعالیٰ نے جنت کی سیر کرائے کہ میرے محبوب یہ رسولوں کے واسطے درجے بنائے ہیں یہ نبیوں کے واسطے بنائے ہیں یہ صدیقوں کے واسطے یہ شہیدوں کے واسطے یہ صالحین کے واسطے جنت میں جو جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں پیدا کی ہیں وہ سب دکھائیں حضورﷺ برماتے ہیں میں نے جنت میں ایسی ایسی نعمتیں دیکھی کہ ایسی نعمتیں نہ کسی آنکھ نے دیکھی ہے اور نہ کسی کان نے سنی جنت کی سیر کرائے جہنم بھی دکھایا گیا معاینہ کروایا گیا یہ کافروں مشرقوں کے واسطے سزائیں ہیں اور یہ زانیوں شرابیوں کے واسطے یہ بدعملوں کے واسطے یہ چوروں کے واسطے یہ راشیوں کے واسطے یہ سودخاروں کے واسطے جتنے بھی لوگ برائی بدکاری کرتے ہیں ان کے واسطے جو اللہ نے سزائیں تیار کی ہیں وہ سب دکھائیں حضورﷺ نے میراج کی رات عالمِ برزخ کو بھی دیکھا عالمِ برزخ کس کو کہتے ہیں انتقال کے بعد مرنے کے بعد مرنے والا جس عالم میں رہتا ہے اس کو کہتے ہیں عالمِ برزخ عالمِ برزخ عالمِ برزخ بھی دکھایا گیا نبی کریم علیہ السلام نے عالمِ برزخ کو دیکھا تاکہ حضورﷺ آ کر اپنی امت کو بتائیں اور آپ کی امت سبق آسل کرے تو عالمِ برزخ کی چند باتیں بیان کرتا ہوں جن سے ہم سبق آسل کریں حضورﷺ فرماتے ہیں ہمارا گزر ایسے لوگوں پر ہوا کہ فرشتے پتھر مار مار کے ان کے سر توڑ رہے مارتے پتھر سر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ریزہ ریزہ ہو جاتا دوسری مرتبہ مارنے کے لیے فرشتے آت اٹھاتے تو اللہ سر کو پھر جوڑ دے نیچے سر پھر پورا اللہ جوڑتا جاتا ہے فرشتے توڑتے جاتے ہیں اللہ کیوں جوڑتا ہے اس لیے کہ ان لوگوں کو سر پھوڑنے کی سزا برابر ملتی رہے جبرینِ امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو فرض نماز نہیں پڑھتے ہیں جو فرض نماز کے تاریخ ہیں یہ ان لوگوں کا حال ہے ان سروں کو توڑا جا رہا ہے جو سر اللہ کے حضور نہیں جھکتے تھے سجدہ ریز نہیں ہوتے تھے قیامت تک ان کو یہ سزا ملے گی اور آخرت کی سزا بھی باقی سبق آسل کرو جو لوگ نماز نہیں پڑھتے وہ اس سے سبق آسل کریں اور نماز باقائدگی کے ساتھ پڑھیں قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا سوال ہوگا اللہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اگر نماز درست ہوئی تو سارے معاملے درست ہو اور اگر یہ بگڑی تو سب کچھ بگڑا نماز باقائدگی کے ساتھ پڑھا کرو حضور فرماتے ہیں قُرَّةُ عَيْنِ فِي الصَّلَاةُ میری آنکھ کی تھنڈک نماز میں ہے میری آنکھ کی تھنڈک نماز میں ہے فِي الصلاة فرمایا اگرچہ ایک تفسیر یہ ہے کہ صلاة سے مراد درود شریف ہے نبی کریم فرماتے ہیں جو لوگ مجھ پر درود پڑھتے ہیں ان کے درود سے میری آنکھیں تھنڈی ہوتی ہیں ایک ترجمہ یہ ہے اور ایک یہ ہے کہ صلاة سے مراد نماز ہے تو حضور فرماتے ہیں نماز میں میری آنکھ کی تھنڈک تو میرے دوستو جو نماز ہمارے نبی کریم کی آنکھوں کی تھنڈک ہو وہ ہمارے دلوں کا چین کیوں نہ ہو جو نماز ہمارے نبی کی آنکھوں کی تھنڈک ہے وہ ہمارے دل کا چین کیوں نہ ہو اور میں ایک معرفت کی بات بتاؤں حضور کے جو عاشق ہیں حضور سے محبت رکھنے والے ہیں وہ اس نماز کو بہت محبوب رکھتے ہیں کیسے جب آدمی کھڑا ہوتا ہے نا قیام میں تو علف کی شکل میں ہوتا ہے جب رکوع میں جاتا ہے تو حے کی شکل میں ہوتا ہے جب سجدے میں جاتا ہے تو میم کی شکل میں ہوتا ہے جب اتہیات بیٹھتا ہے تو دال کی شکل میں ہوتا ہے ساری نماز جو ہے یہ لفظ احمد کا مجموعہ ہے ہارے تکبیر اللہ حضور اور سجدے میں کوئی پڑا ہوا ہو مثلا یہ محجد ہے نا تو کوئی صاحب سجدے میں پڑے ہوئے اور آپ ان کے بائیں طرف کھڑے ہو کر ان کو دیکھیں جو شک سجدے میں ہے اس کو بائیں طرف کھڑے ہو کر دیکھئے تو وہ لفظ محمد کا نقصہ بنا ہوا ہو یہ سر جو ہے یہ میم اور یہ دونوں ہاتھ جن کے اندر رکھا ہوا ہے یہ ہے اور یہ تیٹھ دوسری میم اور پیروں تک دا لفظ محمد کا نقصہ بن جاتا ہے اسی واسطے اللہ فرماتا ہے کہ بندہ جب سجدے کی آلت میں ہوتا ہے اس وقت وہ میرا مقرب ہوتا ہے میرا پیارا ہوتا ہے اس لیے کہ میرے محبوب کے نام کا نقصہ جمیل بنا ہوتا ہے تو یہ نماز تم نہیں بڑھتے ہو باقائدگی کے ساتھ نماز پڑھا حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ہمارا گزر ایسے لوگوں پر ہوا جو ننگے تھے اور آگے پیچھے کے مقام پر چی تھڑے سے لپیتے ہوئے نہائیت گنڈی زلیل اور بری آلت اور وہ جانوروں کی طرح زمین پر چل پھر کے گندگی کھا رہے تھے پتھر کھا رہے تھے شجرت الزکوم کھا رہے تھے جبریل امین نے کہا یار سننا یہ وہ لوگ ہیں جو زکاہت نہیں دیتے تھے یہ دنیا میں بڑے مالدار تھے لاکھوں کروروں پتی تھے ان کی ہزاروں روپیہ زکاہت بنتی تھی مگر یہ زکاہت نہیں دیتے تھے یہ کہتے تھے ہن اتنے ہزار ایک دم نکال دیں تو ہماری دولت میں سے اتنا پیسہ کم ہو جائے گا یہ بخیل تھے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے تھے زکاہت نہیں دیتے تھے دنیا میں بڑی تھاٹ اور عیس کے ساتھ رہتے تھے اور آج ان کی زلت کا حال دیتے تھے تو جن کو اللہ نے دیا ہے جو صاحبِ نصاب ہیں ایک ایک پائی کا حساب کر کے زکاہت ادا کیا مالداروں پر زکاہت فرضِ عین ہے حضرت عبو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زکاہت کا انکار کرنے والوں کے ساتھ جہاد کیا حضور علیہ الصلاة والسلام ارشاد فرماتے ہیں پھر ہمارا گزر ایسے لوگوں پر ہوا ان کے پیٹ اتنے اتنے بڑے تھے جتنے بڑے کمرے ہوتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں روم یہتنا بڑا کمرہ ہوتا ہے نا کمرہ روم اتنے بڑے بڑے پیٹ اور تمبورے کی طرح کسے ہوئے جیسے فٹ بال میں آوا بری ہوئی ہو اور ان کے پیٹوں کے اندر سانپ اور بچھو چلتے ہوئے کاٹتے ہوئے نظر آ رہے جیسے پانی کے اندر مچھلیاں نظر آتی اور ان کو کسی کروٹ چاہے نہیں نہ کھڑے نہ بیٹھے نہ لے کے ہوئے ہوئے کر رہے چین کیسے آئے بولو نا پیٹ میں ذرا تکلیف ہو جائے درد ہو جائے تو آدمی کو چین نہیں آتا تو جس پیٹ میں اتنے سانپ اور بچھو کا بڑی کھیل رہے ہوں چین کیسے آئے کسی طرح بھی ان کو چین جبریل امین نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو حرام مال کھاتے تھے رشوت کھاتے تھے سود لیتے تھے چوری کرتے تھے ناجائز باطل اور حرام طریقے سے مال حاصل کر کے کھاتے تھے انہوں نے دنیا میں حرام مال سے اپنا پیٹ بھرا انہوں نے لذیذ لقمیں سمجھ کر حلق سے اتارے لیکن ان کو یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ لذیذ لقمیں نہیں ہیں بلکہ آنگ کے انگارے اور ساکھ اور بچھو اللہ فرماتا اولائی کا ما یا کلونہ کی بطونہ میں اللہ نار وہ نہیں کھاتے اپنے پیٹوں میں مگر آگ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں تو میرے دوستو حرام مال سے اجتناب کرو پہلے لوگ بہت خیال کرتے تھے سوچ بچار کرتے کہ ہماری روزی حلال کی آج کل کوئی نہیں دیکھتا سب اسی فکر میں ہیں کہ دو اور دو چار کیسے بنتے ہیں سب اسی کوشش میں ہیں کہ لاکھوں کروروں پتی بن جائیں حلال حرام کوئی نہیں دیکھتا اللہ ما شاہر علماء سے پوچھو ایک نقمہ حرام کا حلق سے نیچے اتر جائیں چالیس روز تک عبادت قبول نہیں ہوتی دعا بھی قبول نہیں ہوتی تو ہمارا کیا حال ہے ویسے ہم بڑے متقی بنتے ہیں لیکن یہ انگلیس دوائیاں جتنی آپ استعمال کرتے ہیں ان سب میں حرام چیزیں پڑی ہوتی کیونکہ ان لوگوں کو تو حرام حلال کا کوئی خیال نہیں ہے وہ حرام تو ہمارے نزدیک مسلمانوں کے نزدیک ان کے نزدیک تو حرام نہیں سب دوائیاں لباس ہمارے انگریزی شکلیں صورتیں ہماری انگریزی رہنا سینہ چلنا پھرنا زندگی کا ہر شعبہ انگریزی ہوتا جا رہا ہے ہمیں چاہیے ہم مسلمان بنیں اپنی شکلیں اپنی صورتیں اپنا لباس اپنا رہنا سینہ سب اسلامی احکام کے مطابق بنائیں مسلمان بنیں تاکہ اسلام کی شان کا اظہار ہو اور لوگوں کو پتہ چلے کہ اسلام کی شان کیا یہاں ہی دربن میں میں ایک جگہ گیا با ہمارے حاجی صاحب آجی ابراہیم تار محمد اے ان کی جو بسیں چلتی ہیں ادھر ادھر یہ ایک دن مجھے لے اثر کی نماز کا وقت ہو گیا میں نے وضو کر وہ نماز جو پڑھنے لگا تو جتنے لوگ تھے نا ارد ارد وہ سارے دیکھنے لگے یہ کیا کرتا ہے ایک لڑکا میرے ساتھ تھا وہ کہا جی آپ نماز نہ پڑھیں یہ سب آپ کو دیکھ کر ہنستے میں نے کہا بے ان کے نماز چھوڑ دوں یہ دیکھ کرتے ان کو پتا چلے کہ مسلمان اللہ کے آگے جھکتے ہیں پتھروں کے سامنے نہیں جھکتے میں کہا یہاں تو نماز پڑھنی چاہیئے تاکہ یہ لوگ دیکھ چنانچہ ہم نے باقاعدہ وہاں سپڑا بسا کے نماز پڑھی اور وہ سب لوگ دیکھ کر ہمیں ہستے رہے ہمیں ہستے رہے ہمیں ان سے کیا دیکھتے رہے میرا تو دل اتنا چاہتا ہے کہ بولو یہ لاکھوں کالے جو آپ کے ارد گرد رہتی ہیں یہ قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوگے تو اللہ فرمائے گا تم کافر ہو تو یہ کہ یا اللہ ہمارے پاس تبلیغ کرنے کوئی نہیں آیا میرا دل چاہتا ہے کہ ان کو تبلیغ کریں ان کو مسلمان بنائیں ان میں جو غریب ہیں ان کی امداد کرو ان کے ساتھ حسن سلوک کرے یہ حسن سلوک اور امداد ایک ایسی چیزہ ہے جس سے دشمن بھی موترف ہو جاتا ہے اس کے دل پر بھی اثر جب آپ ان کے ساتھ نیک سلوک کریں ان کی امداد کریں ان کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کریں اس کا ان پر ایسا اثر ہوگا کہ وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان بن جائیں تو ہمیں چاہیے ان کے پیچھے لگے ان کو مسلمان بنائیں ورنہ قیامت کے دن ہم سے مواخدہ ہوگا کہ تم نے کیوں نہیں ان کے پاس جا کر اسلام کی تبلیغ کی اور اگر ہمیں یہ گالیاں دیں پتھر مانے تو ہم چاہیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے تبلیغ کے سلسلے میں پتھر نہیں کھائے لوگوں نے نازیبہ کلمات نہیں کہے کہے ہیں تو ادھر تو ہم جاتے نہیں جہ در پتھر پڑھتے میں نے کئی مرتبہ اپنے ان دوستوں سے ذکر کیا کہ اے کاش اگر میں یہاں رہتا ہوں اور یہ ہزاروں کی تعداد میں مسلمان ہو سکتے ہیں کیوں نہیں ہو سکتے جب اسلام سچا مذہب ہے تو سچائی کا اثر ضرور ہوتا تو باہر صورت میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری لوزی حلال کی جو لوگ حرام کھاتے ہیں ان کی حالت آپ سن چکے جبریل امین نے کہ یار سولہ یہ حرام مال سے پیٹ برنے والے ہیں برزخ میں ان کی یہ وہاں سے گزرنا مشکل ہو جاتا تو کوئی سلیم سترت آدمی کھانے کو چاہتا ہے تو ایک طرف تازہ سترا گوشتا اور ایک طرف اس کی پیٹ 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 کہتے ہیں اگر تُو نیک ہوتا تو تجھے یہ ایسا ملتا حلال سید اب تُو یہ کھا ڈنڈے مار مار کے وہ بدبودار سڑا ہوا کھلا رہے جبریل امین نے کہا یہ وہ لوگ ہیں ایسی عورتوں نے کہا یار سولہ یہ وہ عورتیں ہیں جو اپنے سوہروں کی غیر موجودگی میں غیروں سے ناجائز تعلقات رکھتی حرام کاری کرتی تھی برائی کرتی تھی دنیا میں انہوں نے اپنے جسموں پر غیروں کے ہاتھ لگوا ہے اور مزے لیے اب ان مزوں کا ان کو بدلہ مل رہا ہے سزا مل رہی اور آخرت کا آزاد ابھی باقی ہے ایک بات اور بھی اثر حضور فرماتے ہیں ہمارا گزر ایسی عورتوں پر ہوا فرستوں نے ان کے سروں سے رسے باندھ کر ان کو لٹکایا ہوا کسی کے سر کے بال پکر کا ذرا اس کو اوپر اٹھاؤ تو پھر دیکھو اس کی کیا حالت ہوتی دو چار منٹ میں اس کی چیخیں نکل جائیں اور وہ لٹکی رہیں گے جبریل امین نے کہا یار سولہ یہ وہ عورتیں ہیں جو برائی بدکاری تو نہیں کرتی تھی مگر ننگے سر گلیوں بداروں میں جھتی ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر میں تبلیغ کرنی چاہیے اپنے گھر کی اسلا کرنی چاہیے یہ حضور کا حکم اللہ کا بھی فرمان ہے میں یہاں دیکھتا ہوں ہمارے مسلمانوں کی عورتیں ہماری ماں بہنیں بزاروں گلیوں برگلیوں میں ننگی پھرتی انگریزی لباس ہے ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہمارا دین اسلام ہے ہمارے اللہ تعالی اور ہمارے رسول اللہ کی کیا تعلیم ہے بولو اللہ رسول نے پردے کا حکم دیا یا نہیں دیا دیا تو میرے بزرگو اور دوستو سچی بات کر دی ہوتی الحق مرون اس پر عمل کرو اپنے گھروں میں پردے کرو اپنی بہو بیٹیوں کو بزاروں میں مت بھیجو اگر ادھر ادھر کہیں جانا پڑے تو وہ جس طرح مسلمان شریف عرصوں کا شیوہ اور طریقہ ہے وہ پردہ کر کے جایا کرے دی پردہ باہر نکلنے سے منع جاتے لیکن افسوس ہم لوگ اس بات کی پرواہ نہیں ہمیں چاہئیے ہم اسلامی احکام پر عمل حضور علیہ صلی اللہ مرشاد فرماتے ہیں ہمارا گزر ایسے لوگوں پر ہوا کہ فرشتے لوہے کی کیسیوں سے ان کے ہونڈ کاٹ رہے فرشتے ہونڈ کاٹ جاتے ہیں ادھر بڑھتے جاتے ہیں جبریل امیر نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ مولوی ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرتے تھے غلط مسئلے کرتے لوگوں کو کہتے تھے خود عمل نہیں کرتے تھے دوسروں کو تبلیغ کرتے تھے لیکن خود عمل نہیں کرتے تھے دوسروں کو کہتے تھے خود عمل نہیں کرتے تھے غلط مسئلے کرتے تھے خود بھی گمراہ ہوئے دوسروں کو بھی گمراہ जो आयते बुतों के हक में उत्री हुई हैं उनको परपर के नभीयों वलीयों पर लगाते रहे तर्जमा और तफ्दीर जलब करते रहे सरफ सालहीन के सिलाफ दल्लू फादलू खुद भी गुम्रा हुए दूसरों को भी गुम्रा किया ये उनका बर्जख में हाल है और आखरत का अधाब भी बाकी है परमाया हमारा गुजर ऐसे लोगों पर हुआ कि उनकी जुबाने काती जा रही है अल्ला जुबान बढ़ाता जाता है फरिष्टे कारते जाता है जिबरील अमीर ने का या रसूला ये वो लोग हैं जो जूट बोलते जीबत करते थे गालियां बगते बेहुता बखवात करते थे इन्होंने अपनी जुबानों को जूट और गीबत से अलुटा किया तो इनकी जुबाने काती जा रही है यहां मैं एक बात करता हूँ मैं बियान कर रहा हूँ किसी फिर्के का या किसी जमाद का नाम ले रहा हूँ जो भी ऐसा करता है सहे मैं हूं सहे आप वो इसका मिस्दाग बन जाए जो भी जूट बोलता है जो भी जीबत करता है जो भी गल्ट मसले करता है जो भी जिना करता है जो भी हराम खाता है मैंने किसी फिर किया किसी जमाद का नाम तो नहीं नहीं लिगा लेकिन अगर कल कोई कहे कि वही तुम्हारा मौलवी हमें ऐसा कह गया तो मैंने तो किसी का नाम नहीं लिया वो खुद ही अपने आपको अगर मताइएं कर रहा है थो इस्की मर्भी मैंने पिछले दिनों में यहां तक्रीर की और मुनाफ्कों की अलामतें भीन की कि मुनाफ्कीन की अलामतें क्याई मैंने उसमें किसी सिर्के का, किसी जमाद का नाम नहीं डिया मैंने का कुरान में अभीज में जो मुनाफकों की अलामते बियान हुई हैं उन में सिच्टा लिए बाद में कुछ लोगों ने का भी तुम्हारा मौल भी हमें मुनाफित बना गए तो भई मैंने तो किसी का नाम नहीं लिया किसी का इसारा नहीं किया मैंने तो निशानियां बताई हैं और अगर वो खुद कहते हैं कि हमें कह गया है तो इसका मतलब यह है कि वो खुद अपने आपको मतायन कर रही है तो उलकी मर्जी हैं किनाशे हमारे पाफ किसी ने किसी वे दी है कि भई तुम यहां अफरीका में आकर तबलीग जो कर रहे हो यह कर रहे है वो कर रहे है तो अल्ला तुम पर अजाब नाजिल करेब तो जो तबलीग मैं यहां कर रहा हूँ यही तबलीग मैं 27-27 बरस के कर रहा हूँ अजाब तो नाजिल नहुआ रहे हैं और मैं अल्ला के घर में वैसा हुआ हूँ खुदा की किसम खाके कहता हूँ ये मेरा अपना इमान है कि जो मेरा अकीदा और मेरा इमान है मुझे उसमें एक फी सदी भी शुबा नहीं है मैं जमीता हूँ कि मैं बिल्कुल हक पर हूँ मेरा इमान बिलकुल सचा है अगर किसी को सक्वोशबा हो तो वो मेरे पास आए मैं कुरान अधीद से थाबिट कर सकता हूँ कि मेरा मसलक और मेरा इमान और अकीदा बिलकुल हग सलब तालहीन के मुड़ादे अगर कोई मेरा एक रकीदा भी गलत साबित कर दे मैं तूबा करने के लिए तैयार हूँ वरना मैं साबित करता हूँ कि बहुत सी ऐसे लोग हैं जिनके बहुत थे अकीदे सलव सालही इन कुरान अदीज के बिलकुल खिला है हमने तो अपने अकीदे खुद मुखालिफों की किताबों से साबिख की हैं मेरी किताबे पढ़के देखा हैं मैंने थाज़ दिया कि जो हमारे अपीदे हैं ये सम्माने जो हमारे मुकालिफ हैं उनके बज़र्ग भी मानते हैं उनकी कितबों से भी ये चीज़े थाज़ें तो मेरा मकज़द यहां आकर कोई इंतिसार पहलाना या आफ़स में लड़ाई जगडा करवाना या किसी की दिल नाजारी नहीं मेरा मकसद है तबलीग करना एहल सुनत का मसलख बियान करना मेरे बज़र्गों मेरे दोस्तों ने मुझे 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 बुलाया ठीकत से बुलाया है मैं अपना मसलख बियान करता हूँ हर एक को हग का अपना मसलख बियान करे अगर किसी को अच्छ बहुत्तु नहीं करते के पड़के जाए हो ना पड़ लेकिन हम पड़ते हमेंभी कुछ ना कहे लेकिन जब Columb cookies कहे गा तो फिरقت जवार देना पड़ेगा य मैं एक मसला बियान कर रहा हूँ जो भी उसका मिस्ताक हो चाहे कोई हो हमें सुनकर गुशे में नहीं आना चाहिए बलके ये देखना चाहिए कि अगर ये गल्टी मेरे अंदर है तो मैं उसकी इसला करूँ मज़रें जितने चीज़े मैंने बियान किये मैं और आप सब देखे अगर हमारे अंदर कोई उसमें से बात है तो हम सब उसके तौबा करें और उसके इस्तिनाब करें सबक आसिल करें अपनी इसला में करें और दूसरे पर अमले करना या दूसरे पर इतराद करना शुरू कर दें ये तो कोई मागूलियत नहीं है बहर सूरत मैं जयाद कर रहा था कि जितने लोग भी बुराईया करती हैं वो तरह तरह से अगाबों में मुचला दिखाए गए ताके सरकार दौालम अपनी उम्मत के सामने जाकर बियान करें और आपकी उम्मत सबक हासिल करे और इन बुराईयों से इक्तिनाब करे अल्ला ताला मुझे और आप सब को इन बुराईयों से बचने की तोफिए वक्त बहुत ज़्यादा हो गया है अब मैं दो चार मिन्ट में खत्म करूंगा जिकरे मेराज आदा भी ने जियान हुआ आदा भी ने जियान हुआ एंशाआलला यहां दो चार शायद तक्रीरें और होंगी कल भी जहर की नमाग के बाद शायद कहते हैं जम्मेह मह्जड में तक्रीर है तो इनोंने अजीम मामला किया है दस बजे तक्रीर रखती है यहां दर्बन के बाहर 57 मील के फासले पर तो 10.10 बजे वहां तक्रीर हुई तो बेड़ दो गेंके वहां लगे तो फिर जोर तक यहां कैसे पहुंचेंगे बार सूरत कोशिश करेंगे इंशालला हु लगी नी तो रात को हो जाएगी तो अगर आप हज़रास सारे वहां तश्मीर में आएं तो मैं वादा करता हूँ कि यही जितने मेरा सिद्रा से आगे का बियान कर दूँगा बड़ा प्यारा बियान है सिर्फ दो चार मिनिट और लेकर गुस्तगुर से खत्म करता हूँ सिद्रत बेकर पहुंचे तो जिबरीन ने का या रसूल आल्लह मैं आगे नहीं जा सकता यह मेरी हग है यह मेरा आखरी मकाम है आखरी हग है यहां से आगे न या मैं तभी गया हूँ न जा सकता हूँ और अगर जाओं तो अल्ला के अन्वारो तजलियात मेरे पर जला दे इन तजावज तो इहतरक तो बिन नूर अगर यहां से आगे तजावज करूं तो अल्ला के नूर से जल जाओं इसी का तर्जमा सिया अगरत सहिख साथी अले रह्माने अगर यक्षरे मुए बर्तर परम फरोगे तजल्ला बसो जब परम अगर एक बाल के बराबर भी यहां से आगे बढ़ू तो अल्ला के अन्वार तजल्लियात मेरे पर जलागी अजूर अल्यास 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 ने फर्माया जिबरील तेरी जहां इंतिहा हो गई हमारी यहां से थिबरा हो रही है यहग़ प्तिदा कीफे हो रही है जो इंसाल्ला कल बयाता कुँके पड़े लिखे अजराब श्याल करेंगे कि थिख्याeton तो महच्जदे हराम से हुई ठिबरा से तोड़ी है तो मैं बताओंगा सिटरा से किसी सी अब्तिदा हुई जिबरील रह गए मैं कहता हूँ बहुत अच्छा हुआ रह गए अगर आगे तक साथ जाते तो लोगों ने कहना था हुजूर को रस्ता जो नहीं मालूम था तो जिबरील रस्ता बता रहे था लाने वरमा जिबरील तो रह जा ताके लोगों को पता चली जाये के मेरा हदी मुझ तक पहुचने कलिए किसी दूसरे की रहनमाई का मحتاج नहीं बलके दूसरे तब मुझ तक पहुचने कलिए मेरे हदी की रहनमाई के महताज जिबरील रह गए Students अपनी पाक बश्रियत के साथ गए अपने लिबात के साथ गए मालूम हुआ जहां जिबरील के पर जलते हैं वहां वो कपड़े भी नहीं जलते जो मुस्तफा के गिसम के साथ लग जाती है वहां हुदूर की बश्रियत भी नहीं जलती तो उनकी नूरानी शान की क्या है यहां और भी बहुत सी बाते हैं इंशाल्लाहु लजीज अगर अल्ला को मन्जूर हुआ तो कल मैं आपके सामने बियान करूँगा और यह भी बियाता हूँगा कि इसी मेराथ की रात यह नमाज पर वही है और इस नमाज के चंद और भी असरार और चंद और जरूरी बातیں जो हमारे अखलाक और आमाल के साथ ताल्लक रखती हैं वो आ जाएंगी आप हज़राँ कल तश्रीज लाकर सुन सकते हैं आज तकरीबन जाई गेंटे हो रहे हैं आई गेंटे हो रहे हैं तक्रीफ, और मैं ठका हुआ भी बहुत हुआ हमारे ये मनसूर साथ आएंसे पूछो, रात मैं यहां से तीन सो मील के फाकले पर था, तीन सो मील के फाकले पर था, और रात भी नहीं सोया, क्योंकि आदे पड़ी है, या रात को नीद नहीं आती, सुबह सोता हूँ, और सुबह सोना था तो वो सुबह फिर आना भी था, तो नीद नहीं की, और सफर किया है, ठकावट भी बढ़ी है, फिर भी इसके बावजूद कहीं देर गेंटा बियान होता है, कहीं दो गेंटे, यहां तो जाही गेंटे के करीब हो रहा है, मैं इस मस्जद के मुन्तजिमीन हजरात और आप सब हजरात का शुक्रिया दा करता हूँ, कि आप हजरात में मुझे दावत दी, मुझे यहां बुलाया, मेरी इज़त अफजाई फरमाई, और तश्रीफ रखते हुए, अपनी प पड़ा सुनाए, उस पर यकीन करने, अमल करने की तुफीद दे, अल्ह तबारक वत ताला सब को जलाए, खैर अपरमाई, वासरुता वानान, लहम्दुल्ल्ह रब्लाविया रब्लाविया अब खड़े होकर अदब से सलात उसलाम पड़ें, उस जोए खैर, बढ़ें या पिकलाम या रसूल-। चलाम पड़े होकर या रसूल-। ओलाविया या हधी को जलाम पड़ें सांफी उसलाम पाण उसलाव बात उसलाम पड़ें ऐ खिस को जलाव आपें दो जाम पादी आ や रसूलल-। शलाम पादी। आप रहमतों के ताज़ वाले दो जहां के राज़ वाले हर्श की मे राज़ वाले हम आशियों की लाज़ वाले या नभी सलाव लेका या रजोल सलाव लेका या हभी सलाव लेका सलवात लिन्था सलावात लिन्था हबीबी सेयदी या रसूल आल्ला या हबीब आल्ला सुल लाहु आलेका वसलम हमने जान कर काफी सहारा ले लिया है दर तुम्हारा खल्क के बारिस खुदारा लो सलाम अब तो हमारा या नभी सलाम अलेका या रसूल सलाम अलेका सलावातु लाहु आलेका सलाग उसलाम उलेका या रसूल आलेका या रसूल आलेका या रसूल आलेका वाला आलका वे असहाबका वाजवादका रुल्या उमतेका वाउलमा अल्लतिक या नभी या नौ भोगा है resident तबल मिना इनका अन्तित्वेस अजीम तुब आलएञा इनका अन्त्तवाब्र रहीम भी हरमति सैदिल मुस्तलीब ऐल्लोहम इना नसहाल जार अन्तित्व जी म व्टिद्य में पर वाल różne ऐल्लोहम जाली गोसी कर सीक चमिरत्रीकना वतिरापल मुस्तखीम तरीखना अल्लाहुम्मा ओतिलना इला मकासिदिना वतुबालेना इनका अन्त तव्वाबुर्रही अल्लाहुम्मा ए्यदि लिस्लाम वालमुस्लिमी अल्लाहुम्मा अन्सुरि लिस्लाम वालमुस्लिमी दूआ करो अल्द ताला बीमारों को सिखा अता फर्माएं जो परेशान हाल हैं अन्ला उनकी परेशानी दूर फर्माएं सब के रिज्क में, रोजी में, माल जान आउलाद में, इमान में, खेर और बरकत फर्माएं रबना तकबल मिनना इनका अन्त स्वेर अली वतुब आलेणा इनका अन्त स्वाब रहीम लिखुरमति स्यतिल मुर्सली इनल्हा व मलाइकता हूज़ सल्लून अलननभी या एयुहा लगीना आमनू वसल्यमू तक्ष्दीमा लगा झालाओ, लापन। आम्म आलाओ, लापन। अभी अधित्न मुझनदीन आश आश ऐन्मुजम्दीन हम्दु करत के बाद गज़श्टा रात मैंने आफ़जरात के सामने हुजूर अलेहिस्टलातु अस्क्राम की मेराच चुछीश का जिकर किया था अभी फिद्रतु अल्मुन्ताहा तक बियान हुआ था कि हुजूर अलेहिस्टलातु अस्क्राम जब फिद्रतु अल्मुन्ताहा पर पुछे तो गिज़रील अमीन ने कहा कि या रसूल अल्लाह मैं आगे नहीं जा सकता यहां तक बियान हुआ था और वक्त तकरीबन धाई बेहन तो गुबर चुका था इसलिए मैंने तकरीर खत्म कर दी और आप फ़जरात के यह अर्थ किया था कि इंशाललाह लगी बकिया मजमून कल मैं आपके सामने बियान करूँगा तो अब मैं अपने वादे के मुताबिक यहां से आगे बियान करता हूँ और उसके बाद इंशाललाह लगी किसी दीसरी तकरीर में कोई और मजमून आप फ़जरात के सामने पेश करेंगा फ़जूर अलयह सलात वस्सलाम जब पिद्रत मुन्तहा कर पहुचे तो जिब्रीन अमीन में अल्पिया या रसूल आगे नहीं जा सकता यह मेरी आखरी हग है यहां से आगे ना में कभी बिया हूँ और ना जा सकता और अगर जाओं तो अल्लह के अनवार तजलियात मेरे परों को जला दे इन तजावज तो इहतरक तो बन नूर अगर यहां से आगे तजावज करूं आगे बढ़ूं तो अल्लह के नूर के जल जाओं अल्लह का नूर मेरे परों को जला दे खुजूर अले इस्टलातु असलाम ने इर्शाद फर्माया जिद्री तेरी यहां इंतिहा हो गई और हमारी यहां से अब्तिदा हो रही आप हज़राद यहां यह ख्याल करेंगे कि अब्तिदा तो मस्जद हराम तो हुई मिनलमस्जद الحराम इलामस्जद الاक्सा और हुजूर अले इस्टलातु असलाम फर्मा रहे हैंकि हमारी यहां से इब्तिदा हो रही है तो यह कैसी बास इब्तिदा मस्जद हराम से हुई थी या सिद्रतल मुन्तहा से हूँ इसके मुतलक मैं आप हज़राद के सामने अर्ष करता हूँ मेरे बज़र्गों और दोस्तों नभी करीम अलेह स्वालत वस्तलाम की तीन शाने हैं और सफरे मेराज की तीन मन्जिने हैं और आया करीमा जो है सुभान अल्लजी असरा बेब्द ही उसके तीन हिख़्े हुजूर्ग की तीन शाने एक शाने बशरी दूसरी शाने मलकी और तीसरी शाने हक्ष़् हुजूर्ग अलेह सलाम की शाने बशरी जाहिर है आप जब खाते थे, पीते थे, सोते थे, बीवी बच्चों के साथ होते थे उस वक्ष़्ाने बशरी का जोहूर होता था जब फरिश्टों के साथ आपका मौमला होता वही लेते उस वक्ष़्ाने मलकी का जोहूर होता था और उसकी दो तूर्टे होती था जिब्रील-अमीन हकीकत में मलक है, फरिश्टी है लेकिन जिब्रील-अमीन कभी तो सूरत इंसानी में सूरत बशरी में तच्च्ची इखला के अपनी जिब्रीली सूरत इंखला करके सूरत बशरी में मुतमस्ल होते और वही लाते उस वक्त जिबरील अमीन को सिराफ़ एकराम भी देखते चनाचे आपने केई मरतबा सुना होगा कि कभी ते जिबरील अमीन हजरत देहिया कल्बी की शकल में आते जो हुजूर के से हभी कभी किसी और बशर की सूरत में आते थे मिश्काद शरीफ अदीश की किताब है उसकी सबसे पहली हदीश है कि जिबरील अमीन आए उनके कपड़े बड़े सुषए थे और बाल बहुत स्या थे उन पर सफर वगारा का कोई असर नहीं था हुजूर के खिद्मत में आकर बैट गए चंद सवालात किये हुजूर ने उनके जवाबाद दिये जब वो चले गए तो नभी करीम अले स्लाट उस्लाम ने इर्शाद फरमाया कि आई मेरे सहाबियों जानते हों ये जो आयत है ये कौन थे उसे हबाद किराम का ये काईदा कुलिया था उनकी ये आदद थी कि जब भी नभी करीम अले स्लाट उस्लाम उनसे कोई बाद सूछ थे तो वो यही कहते थे अल्लाहु रसूलहु आलम अब इसे उठा कर दे थे ते अबाद ने कभी ये नहीं कहता अल्लाही जाने आप नहीं जानतों अल्लाहु वर रसूलहु आलम और आज ये जो लोग तबलीग करते भुरते हैं इनकी किताब तकवियत अल्यमान उता के देखो इस वक्त भी मेरे पास मुख़ूद है मैं साथ लेकर आया हूँ उस किताब में इनों ने लिका है अल्लाही जाने रसूल को κया खबर ये खुदा की कसम अल्वाज ने किताब अल्लाही जाने रसूल को कया खबर और सिहाब बझति आपएकराम ये कहा करते थी ऑल्लाहु वर रसूलहु आलमु अlles्वरल्लाह का रसूल ही जादा जानती है तो हुजूर अलेश्ट स्लाट असलाम ने इर्शाद फर्माया कि ये जिब्रील अमीन थे ये जो आए थे जिनोंने सवालाद किये मैंने जवाब बात दिये ये जिब्रील अमीन थे और ये क्यों आए थे यू अल्लेमुकुम दीनकुम ये इसलिए आए थे उस वक्त हुदूर अपनी उसी सूरत के अंदर उसी जाहरी सूरत के अंदर जल्वा फर्मा रहते यहां तक के जिब्रील को से अबा भी देशते और जब जिब्रील अपनी असली सूरत में तश्रीफ लाते उस वक्त हुदूर अपनी शान बशरी से इमिखिला फर्मा कर सूरत मल्की में जल्वा जर होते और जिब्रील से वही लेते तो जब बशरों के साथ होते बीवी बच्चों के साथ खाते पीते सोते जागते सूरत बशरी का जहूर होता जब फरिष्टों के साथ होते सूरत मलकी शान मलकी का जहूर होता और जब अल्वा ताला से राजो नयाग और खल्वत के नमहात आते तो सान हक्तिया का जहूर हो उसके बारे में भी सुन्गें, हुजूर अले सुलातु स्लाम इर्शाथ फर्माते हैं, लीमा अल्लाह वक्तुन, अल्ला के साथ मेरा एक ऐसा वक्त भी होता है, कोई मुकर्र फरिष्टा, कोई नभी रसूल डरमियान में हाइल नहीं होता है, बस मैं होता हूँ और मेरा रब होता है, उसवक्त चाने, हक्तिया का जहूर होता है, तो हदूर की टीन चाने हैं, देखिए समझने समझाने के लिए मैं एक मिसाल पेश करूँ हमारे अंदर भी चंद सिफ़त भी गुट्टे और गजब की सिफ़त भी है रहन और शक्कत और मुहब्बत की सिफ़त भी है मलकूती सिफ़त भी है और हैवानी सिफ़त भी है जब हम गुट्टे में आ जाते हैं किसी से लड़ते हैं और गुट्टे में आ जाते हैं तो उस वक्त सिफ़त गजब का जहूर होता है और सक्कत और प्यार की सिफ़त भी हमारे अंदर होती है मगर वो उस वक्त मगलूब होती है और गजब की सिफ़त का गलबा और जहूर होता है और जब हम किसी से प्यार करते हैं महबबत करते हैं उस वक्त हमारे अंदर गजब की सिफ़त भी होती है मगर वो मगलूब होती हैं और प्यार और महबबत की सिफ़त का गलबा और जहूर होता है जब हम अल्ला की अबादत करती हैं नमाज पढ़ते हैं, जिकर अजकार करते हैं, दुरूश्री पढ़ते हैं बैत उल्लाश्रीफ का तवाफ करते हैं, हुजूर के रोजा अनुमर पर जाते हैं उस वक्त शिफतِ मलकूती का जहूर होता है हमारे अंदर उस वक्त हैवानी फिफत भी होती है मगर वो मग्लूब होती है और शिफतِ मलकूती का गल्बा और जहूर होता है और ऐसे लम्हात भी आते हैं जब शिफतِ हैवानी का जहूर होता है उस वक्त हमारे अंदर वो मलकूती फिफत भी होती है मगर वो मगलूब होती है और हैवानी सिफ़त का गल्बा और जुहूर होता है तो मेरे दोस्तों बज़र्गों जिस तरह हमारे अंदर चंद सिफाथ है और हर सिफ़त अपने अपने मौके और वक्त पर जाहिर होती है इसी तरह नभी करीम अलियton सिफाथ нос, उसलाथ अस्लाम की तीन साने थी साने बसरी, साने मलटी, और साने passion मेरा की रात इन तीनों सानों का जहूर हुआ मख्यब हराम से लेकर मख्यब ऐकसा तक साने बसरी का जहूर थी बसरी कमार रखने वाले अक्सा में रह गए हुदूर आगे गए अक्सा से लेकर सिद्रतुल मुन्तहा तक शानِ मलकी का जहूर था मलकी कमार रखने वाले सिद्रा पर रह गए और सारे फरिस्तों का सरदार जिबरी उसकी आखरी हद सिद्रा वो वही रह गया उसने कहा ये मेरी इंतहा है तो सरकार ने फरमाया तेरी सानِ मलकी की यहां इंतहा हो गई और हमारी सानِ हक्तिया की यहां से अबतिदा हो रही है अब आप समझ गए कि हुदूर ने जो फरमाया कि हमारी यहां से अबतिदा हो रही है उसका क्या मतलब है कि हमारी सामِ हक्तिया की यहां से इबतिदा हो रही है तो सफर मेराद की मंजलें भी तीन ही पहली मंजल है मस्जदِ हराम से मस्जदِ अक्सा दूसरी है अक्सा से लेकर सिद्रा और तीसरी है सिद्रा से लेकर ला मकान से और आयत के भी तीन है पेला हिसा मिनलमस्जिदिल हरामी लडमस्जिदिलाकसा दूसरा हिसा लिनुर्यesting हूं मिन आयातेना और तीसरा हिसा है इन्नहू हूं वास्तजियु बसीर इन्नहू मेहू जमीर जो है इसका मरजा बाद मुफस्षरीन ने जह अलब को करार दिया है और बाद मुफसरीन ने नभी करीम अले सलाथ उसलाम को करार दिया अगर अल्ला की तरफ ये जमीर को लोताएं तो माना ये होगा कि बे तक अल्ला समीर और बसीर है और नभी करीम की तरफ लोताएं तो फिर माना ये होगा कि में राज की राज नभी करीम कावक उसेंटी मंजिलों में जल्वगर होकर दिला वाग्स का अपने रब का कलाम सुनने वाले थे और बेहिजाब अपने रब को देखने वाले थे बहर सूरत हुदूर अले तुलातु असलाम ने फर्माया जिवरील तेरी यहां इंतिहा हो गई हमारी यहां से अब्तिदा हो रही है जिवरील रह गए बड़ा अच्छा हुआ मैंने रात भी अर्फिया थे अगर जिवरील आगे तक जाते तो लोगों ने कहना था कि हुदूर को रस्ता जो नहीं मालूम था तो जिवरील रस्ता बता रहे है कि हुदूर आभी धर जाना आभी धर जाना है अन्दा ने भूमाया जिवरील तू रह जा ताके पता चल जाए कि मेरा हभी मुझ तक पहुँचने के लिए किसी दूसरे की रहनमाई का मोहताज नहीं बलके दूसरे सब मुझ तक पहुँचने के लिए मेरे हबीब की रहनुमाई के मोताद अल्लाहुआ प्यारतो जिबरील रह गए और बताएए जहां जिबरील के पर जलते हैं वहां हुदूर गए या नहीं गए और अपनी लिबाद के साथ गए या नहीं गए मालूम हुआ के जहां जिबरील के पर जलते हैं वहां वो कपड़े भी नहीं जलते हैं जो मुस्तफा के जिसम के साथ लग जाती हैं हुदूर की बशरीयत भी नहीं जलती जब उनकी साने बशरीयत का ये आलम है तो साने नूरा नियत का चा आलम होगा इसी वास्ते मौलाना रूम रहमत ल्लाहित आला ले मस्नवी श्रीम में बड़ा प्यारा शेर फरमाते है फरमते हजारा जिबराई लंदर बशर बहरे हक सुए गरीबां यक नजर या रसूल आप वो बचर है कि हजारों जिबरीली ताकते और हजारों जिबरीली लिताफते आपकी पाक बश्रीयत में पोशीता है तो हुदूर हम गरीबों पर अल्लाह के लिए एक नजर कर दीगी पहले मिस्रे का दूसरे से और दूसरे का पहले से क्या तालुक है पहले मिस्रे ये है कि आप वो स्यद बशर हैं कि हजारों जिबरीली ताकते और निताफते आपके अंदर वोशीदा जलवागर है और दूसरे में ये कहते हैं कि खुदा के लिए हम गरीबों पर एक नजर कर दी दी तो तालुक ये है इस चेर में कि जिब्रील अमीन सिद्रत अल्मुन्ताहा पर होते हैं तो अल्ला की हुकम से आँख जब्कने से पहले वो सिद्रा से जमीन पर आ जाते हैं आँख जब्कने से पहले तो मौला नरूम ये कह रहे हैं कि या रसूल अल्ला जिब्रील सिद्रा से आँख जब्कने से पहले जमीन पर आ जाता है और आपके अंदर तो हजारों जिब्रीली ताकत ही है आपको कहीं आने जाने की जरूरत नहीं आप वही बेखे बेखे मदीना मुनवरा में ही बेखे बेखे हमारी तरफ एक निगाह करम करने से तो हमारा बेरा पार हो यहाँ एक बात compose बाद लोग हुजूर अलिए सलाथ उस्तलाम के नूर होने के मुनकिर है। हुजूर के नूर होने के मुनकिर है। वो कहते हैं हुजूर नूर नूर नहीं है बशर है। तो वो यही दलील पेश करते हैं आवाम को बहकाने के लिए कि देखो नूर सिद्रा पर रह गया और बशर आगे गया नूर सिद्रा पर रह गया और बशर आगे गया तो मालूम हुआ कि बशर का ज्यादा बशर का मरतबा नूर से ज्यादा तो वो फिर ये कहते हैं कि जो लोग हुजूर को नूर कहते हैं हुजूर का मरतबा गटाते हैं और हम जो हुजूर को बशर कहते हैं तो हुजूर का मरतबा बढाते हैं ये अवाम को बहकाने के लिए और उनका अकीदा फेरने के लिए कि ये हुजूर को नूर मानना छोड़ दे बलके अपनी जैसा बशर समझे ये बातें करतें और आवाम को क्योंके इलम नहीं होता वो उनकी बातों में आ जातें यहां मैं अर्थ करता हूँ हुजूर अलेशलातु असलाम आगे गये इतने कोई शुबा नहीं कि हुजूर की बशरीयत जो है वो जिबरील की नूरानियत दी अफजल है हुजूर की बशरीयत जिबरील की नूरानियत दी अफजल है लेकिन मैं आपको बताओं कि हुजूर की बशरीयत भी बेमिसल और बेमिसाल है वरना अगर ये काईदा हो या ये मतला हो कि हर बशर जो है वो नूर से अफजल है तो फिर मैं और आप भी तो बशर हैं हम भी जरा सिद्राते आगे जाके दिखाएं, हम जा सकती हैं, तो वो हुदूर ही जा सकते हैं, क्योंकि हुदूर की बशरीयत जिबरील की नूरानियत चे अफजल है, जब हुदूर की बशरीयत की ये शान है, तो हुदूर की नूरानियत की क्या सामगा है, इसी तरह एक और कहते हैं कि देखो नूरियों ने हज़रत आदम को सजदा किया तो फरिष्टे नूर है और हज़रत आदम आदम खाकी बचर है तो नूरियों ने खाकी को सजदा किया नूरी खाकी के सामने धुके तो मालू हुआ कि खाकीयों का दर्जा जादा है क्योंकि नूरी तो खाकी के स चुन्के खाकी का दर्जा तो नूरी उसे जाता है और जिनको इल्म नहीं होता वो उनकी इस बात में आ जाता है। मैं ये कहता हूँ कि फरिस्तों ने जो हदरत आदूम अलेहिसलाम को सज्दा किया था तो वो सज्दा खाकी बशर को नहीं किया था। किताबें पर कर देखो हजरत आदम अलेखनी में नूर-े-मुहम्मदी था वो ताजीम नूर-े-मुहम्मदी की ताजीम आला हजरत इमाम एहल सुनत मौलाना शाहमद रजा अवाजर अबरेली रहुमत अलेखनी तेरे आगे खाक पर जुकता है माता नूर का तेरे आगे खाक पर जुगता है माथा नूर का नूर ने पाया तेरे सज़दे से माथा नूर का नूर ने पाया तेरे सज़दे से माथा नूर का अगर सज़दा ना करते ताजीम ना करते तो वो भी नूर ना रहते नारी बन गए तो वो सज़दा नूर मुहम्मदी ताजीम था अगर ये बात है कि बशर नूर से अफजल होता है तो हम भी तो बशर हैं बोलो हम बशर हैं या नहीं तो क्या हम भी जिब्रील से अफजल है हम भी मीकाईल इसराफील इसराइल से अफजल है फिर तो हम भी अफजल होने चाहिए अगर बशर का दरजा नूर से अफजल होता है तो फिर हमें भी अफजल होना चाहिए फिर हम क्यों नहीं अफजल है मालूम हुआ कि बश्रीयत भी सब की एक जैसी नहीं होती जो लोग ये कहती हैं कि बशर नूर से अफजल है मैं उन्से एक बात बूछता हूं अल्ला भी नूर है अल्ला भी नूर है जमीनों और आसमानों का और वो कहते हैं बशर नूर से अफजल है तो क्या ये बशर फिर अल्ला से भी अफजल है कुरान भी नूर है कुरान भी नूर है वो कहते हैं कि बशर नूर से अफजल होता है तो क्या फिर बशर कुरान से भी अफदल है तो ये अवाम को बहकाने के लिए इस किसम की बात भी करते हैं अवाम को इलम नहीं होता वो इनके पीछे लगकर अपना इमान खराब कर बैठे तुमियां याद रखो तो हुदूर की बशरीज़ भी बेमिशल और बेमिशल है जिबराज जिबरील की नूरा निज़त में वो ताकत नहीं जो हुदूर की बशरीज़त में है एक बात और रह करूं आपके जौब शौब के लिए शहेद मेराज का जिकराज भी पूरा नहो सकी कूसिश करें सुनो जब हजरत अबराहीम अलेशलाम को नमरूदियों ने आग में डाला था तो हजरत अबराहीम अलेशलाम के जिसम पर कपड़े थे या कपड़े उतार लिए थे कपड़े थे बहुमे कपड़ों के आग में डाल दिया गी और अल्ला ने फर्माया ता या नारुकूनी बर्दम वसलामन अला इबराहीम अल्ला फर्माता है कि ए आख इबराहीम पर छंडी हो जाए बर्दम छंडी हो जाती हो सकता सा ज्यादा छंडी हो जाती और सर्दी लगने ही लग जाती साथी फर्माया वासलामान ज्यादा ठंडी भी न हो जाना कि मेरे सलील को सर्दी ठंडी लगने लग जाए सलामती वाली हो जाओ खुशगवार हो जाओ मौसम बहार हो जाओ किस पर अला इबराहीम जड़ा गोर करना अल्ला ने आग को ठंडी होने सलामती वाली होने का हुकम दिया किस पर इबराहीम पर तो चाहिए थाना कि इबराहीम पर तो ठंडी हो जाती ही मगर कपड़ों को जला देती क्योंकि अल्ला ने ये तो नहीं न फरमा कि उनके कपड़ों पर भी ठंडी हो जा इबरहीम कपड़ों का नाम तो नहीं है ना कपड़े तो उनके अलग है अल्ला ने आग को हुकम दिया कि तू इबरहीम पर ठंडी हो जा तो वो आग हजरत पर ठंडी हो गई और जो कपड़े हजरत के जिसम के साथ लगे हुए थे अरे जो कपड़े हुदूर के जिसम के साथ लगे जो कपड़े नभी के जिसम के साथ लगे कपड़े उन कपड़ों को भी आग नहीं जलाती अगर हम हुदूर के साथ लग जाएंगे हमारा तालुक और निस्बत के हुदूर के साथ हो जाएगी तो फिर अल्ला के फजल से हुदूर की वरकते हम भी दोज़स की आग में नहीं जले तो हुदूर से ताल्द और हुदूर से निश्बत प्यदा था बार सूरत जिबरील अमी ने का या रसूल अल्ला मैं आगे नहीं जा सकता सुनो हुदूर ने सरमाया जिबरील हम अल्ला की बारगा में जा रहे हैं तेरी कोई मुराद कोई तमन्ना कोई आर्जू हो तो बताओ हम अल्ला के पूरी करवा दे जिबरील अमीन ने का या रसुल्ला मेरी एक तमन्ना मेरी एक मुराद है वो अल्ला से पूरी करवा दी है मालूम हुआ कि जिबरील भी कट्टर सुनी है सही और अकीदा माशाओ अल्ला पक्के सुनी अगर गरबर होते तो ये कहते कि हुजोर मेरी जो मुराद है मेरी जो तमन्ना है वो मैं बराए रास डेरेक्स अल्ला सो पूरी करवाना हूँ मुझे आपके वसीले की जरूर रसले क्योंकि वसीला तो बिदती लोग लेते हैं मैं कोई बिदती हूँ वसीला तो मुष्रिक लोग लेते हैं मैं कोई मुष्रिक हूँ माजल्ब उनको चाहिए था वो ये कहते है कि या रसूला मैंने कभी अल्ला की नाफरमानी नहीं थी हमेशा अल्ला की अबादत की ये फर्मा बर्दारी थी और इतना काम किया है अल्ला का इतनी खिद्मत की है कि एक लाज चौबी सजार पेगंबर तक अल्ला की वही पहुँचाई है अल्ला के पेगामात पहुँचाई है तो अल्ला मेरी एक मुराद भी बूरी नहीं करेगा वो सब की सुनता है जाये जी मुझे आपके वसीले की जरूर तरी चाहिए तरह यूँ कहते लेकिन यूँ तो तब कहते जबके घरबर होते जबके गएर सुनी होते वो तो सुनी है उन्हें का हुदूर मेरी एक मुराद है मेरी एक हाजत है वो अल्ला के पूरी करवा दीगी और कुर्बान जाये हाजत भी देखो क्या है हुदूर ने फुर्माय ौजिखरी तुमारी क्या हाजत है बताओ जिखरीन अमीन ने चाहिए या रसूल अल्ला मेरी ये हाजत है कल क्यामत के दिन जब आपकी उम्मत फुलसराथ खुजरने लगे तो मेरी ये तमना है मैं गियार्दू रगता हूँ कि मैं आपकी उम्मत के वास्ते पुल से रात पर अपने परों को भिछा दूँ हुजूर मेरे छे सो पर हैं एक पर फेला दूँ तो मश्रिक से मगरब तक हो तो मैं ये तमन्ना रखता हूँ कि जब आपकी उम्मत गुजरने लगे तो मैं उन परों को बिछा दूँ ताकि आपकी उम्मत असानी के साथ गुजर जाए हुजूर ने जब ये बात सुनी तो हुजूर बड़े सुश ही है और जिबरील को दौा दी फर्माया बारक अल्ला हुखी का या जिबरील जिबरील अल्ला तुझे बरकत दे तुँ मेरी उम्मत का कितना खैर खुआ है ये क्यों जिबरील में कहा था मैंने इस जुम्मे को आपको बताया था कि जब हुदूर पर ये आयत उत्री कि हरे कौपल सिराथ पर से गुजरना परेगा तो हुदूर अल्हे सिराथ अशलाम घार में जाकर से रोए तीन दिन और तीन जाते रोते रहे के मेरी उम्मत कुल सिराथ से कैसे गुजरेगे क्योंकि वो कुल सिराथ तलवार से तेभ बाल से बारी बले हागे पैदल पांच सो साल का रस्ता और वो पुल है जहन्नम के उपर तो जो लोग गुजरेंगे नेजन गुज़र जाएंगे और बाद नीचे जहन्नम में गिरते जाएंगे तो हजूर फिकर अंत में बहुत रोहे थे अंत की बड़ी फिकर थी मेरी उम्मत के लोग किस तरह पुल सिराथ से गुजरेंगे तो जिबरील ने अपनी खिदमात पेश कर दी कि या रसूला थिकर ना कीजिगे जब आपकी उम्मत के गुजरने का वक्त आएगा मैं अपने परों को बिछा दूँगा देखो जो बजर्ग होती है ना उनकी खिदमत में जब अपनी खिदमात पेश की जाती है तो वो खुछ होकर दूआ देशी जिबरील ने दरशल दूआ ले देशी क्योंकि हुजरूर सब के लिए रहमत है रहमत लिलालमीन और आलमीन में जिबरील भी है तो हुजरूर जिबरील के लिए भी रहमत है ये खिदमात इसलिए पेश की कि आप वहाँ जा रहे हैं तो वहाँ दरा हमारा भी खियाल रहे अल्लाव अकबर ये तो जिबरील ने अपनी खिदमात पेश की लेकिन कुरबान जाईए हुजरूर के गुलामों के अगर हुदूर के साथ इस्क मुहबबत पैदा करना चाहते हो तो उन से वाबस्ता हो जाओ उन से मुनसलिको जाओ और जो उन्होंने तालीमात दी है उन तालीमात को मानो खुदा की किसम उनकी तालीमात वो ही है जो सलब सालीहीन की तालीमात तो उन्होंने बड़ा प्यारा सेर फर्माए वो फर्माते हैं कि जिबरील पर बिचाएंगे उनकी बड़ी मेरवानी है लेकिन अगर वो नाभी पर बिचाएं तो हमारे आका का दामन रहमत इतना वसी है कि हमारा आका अपने दामन में घुलामों को लेकर इस तरह पार लगा दे जिबरील पर बिचाएंगे तो पर को खबर ना हो अल्ला वक्त फर्माया जिबरील अल्ला तुझे बर्कत दे तू हमारी उम्मत का कितना खेर खाह है हम तेरी सहाज़त तेरी समन्ना और मुराब को अल्ला के हुजूर पेश करेगी अल्ला ने उसी वक्त फर्माया मेरे हबीब जो तेरे गुलाम हैं तेरे नक्षे कदम पर चलने वाले हैं तेरे साथ सची अकीदत और महबत रखने वाले हैं उनके हक में जिबरील की दर्खास मन्जूर है तो हुजूर के गुलाम इस तरह गुजरेंगे उनको फत्व ही नहीं चलेगा कि पुल से राथ साथा अलगरच जिबरील अमीन रह गए हुजूर अले तरह तो असलाम के वाद्टे अल्ला की तरफ से एक नूरानी सक्त आया उसको कहा गया रफ रफ क्या कहा गया उसका नाम क्या था रफ रफ वो एक नूरानी सक्त था हुजूर उस पर बैट है और वो तक्त चला जाने वाला जा रहा है ले जाने वाला ले जा रहा है सत्तर हजार हिजाबात तै किजे सत्तर हजार पर्दे सत्तर हजार पर्दों के तै करने के बाद अर्ष मुअन्ना आया हुजूर अलिए सलाप इसलाम में राद की राद अर्ष मौल्णा के उपर तश्रीव ले ये लोग मुखालिफी सीबे सादे भोले बाले सुनियों को बहकाने के लिए और सुनियत के हटाने के लिए क्या कहते हैं वो हमारी तरफ ये निश्बत करके कहते हैं अर्ष पर गए तो हुजूर से अर्ष पर चड़ा नहीं जाता था तो गौस आजम की रूँ आई और उसने कंदा दिया ऐसे करते हैं उसने कंदा दे के ऐसे जोर मारके हुजूर को उपर चड़ा दिया तो फिर ये कहते हैं देखो इनके अकीदे कितने खराब हैं कि अल्ला का नबी तो चड़ न सके और गोश आजम की रूँ आकर चड़ाएं ये मन घड़ग बाते हैं हमारा कोई सुनी आलिम ऐसा नहीं कहता ना किसी ने किसी किताब में लिखा ये हम लोगों को बदनाम करने के लिए और लोगों की निगाहों में माद अल्ला बुरा चाबिद करने के लिए इस किसम की बाते हमारी तरफ मनसूब करते हैं हम ऐसा नहीं करते हैं हाँ ये बात किताबों में लिखा हुआ है कि जब नभी करीम स्लिट लाह ताला आले लिए तो चूंके अल्ला ताला ने हुजूर को सेर कराई अपनी कुद्रत की निशानिया दिखाई तो हुजूर ने आलम अरवाह दिए रहा हुआ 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 भायों बजर्गों दोस्तों ये जो हमारी महब्बत है मालूम हुआ ये बहुत पुरानी महब्बत ये आलमे अरवाथ ही महब्बत क्योंके अधूर बरमाते हैं जिनकी वहां महब्बत ही उनकी यहां होती तो जब हमारी यहां है तो मालूम हुआ वहां में थी और इंके साफ जो हमारी यहाँ नहीं आ तो वहाँ भी नहीं थी तो पुराने ही हम से अलाग है आज ही अलग नहीं हिए वहाँ के यह लग है वहाँ से यहली आलमِ अर्वाह से यह अलग है और हमको यहाँ मुहबगत रखते हैं आपसमें तो यहां की महबत नहीं यह बहुत पुरानी महबत है बड़ी पुरानी तो रूएं जिसमों में आने से पहले आलम अर्वाह में लशकरों के लशकरों तो जब हुदूर में रात की रात आलम अर्वाह में गए तो गोश आजम की रू हाजिर हुए और रून एर्थिया हुगूर मैं आपका फर्जा में ही आपका बेता है तो हुजूर में करम फरमाया गौशी आदम ने अकीदत मुहबत के साथ हुजूर का कदम लेकर चूमा आँखों से लगाया आप गर्दन पर रखा हुजूर में फरमाया मेरा कदम तेरी गर्दन पर है तेरा आउलिया की गर्दन पर हो तो यह बात तो हो सकती है जिसमें कोई ऐसी बात नहीं किसका इंकार किया जा सके और अगर कोई नहीं मानता क्योंकि हुज्जत बाद लोग होते हैं न मैं न मानू इसका तो कोई उलादी नहीं तो मैं उन्ही की बात करता हूँ उन्ही के मौलवी की लिखी हूई मौलवी अश्रफ अली साब ठानुई जो दो बंदियों के बहुत बड़े मौलवी है और यह जो तबलीगी जमात है इनके वो हेड है मौलवी मौलवी अल्यास बेलवी जिसने यह तबलीगी जमात बनाई थी उसने खुद यह कहा कि मैंने यह जमात इसलिए बनाई है कि मैं मौलवी अश्रफ अली ठानुई की तालीमात को पहलाऊ उनकी तालीमात की तबलीग करें यह को कहते हैं न हम इसलाम की तबलीग करते हैं नहीं यह थानवी की तालिमात को पहला के जो देव बंदियों का वहबियों का मसलख है उस मसलख की तबलीग के लिए यह फिरते है इसी वास्ते जो इनके साथ लगता है वो सलाम परना चोड़ देता है नजरो नियाद करना चोड़ देता है, अंगेते कुमना चोड़ देता है, मिलाद करना चोड़ देता है, बाहर फूरत, यह मैंने इसलिए कहा है, आपको पता चल जाए कि लिखने वाला इनका मौतबर मौतमद बड़ा मौलवी है। कौन मौलवी? अचरव अली साथ खानवी, मैं देखो मुकालिफों का भी नाम लेता हूँ तो तहजीद के साथ, यानि तहजीद से गिरा हुआ कोई लख्ज नहीं करूंगा, क्योंकि हमारा मक्सद जो है वो तबलीग है, हमें किसी से जाती अदावत या मुकालिफत नहीं, अ इस वक्त भी मेरे पास मौजीद है, जर्बन में मौजीद है, मैं कराटी से साथ लेकर आया हूँ, किताब का नाम नोट करो, इमदादुल मुस्ताव, थानवी साथ की तस्लीफ, मौलवी अश्रव अली साथ थानवी, उस किताब के अंदर उन्होंने अपने पीर उ मुर्ष हाजी अंद्दू ल्लाँ साथ महाजर मकी के हालाज लिखते। उस किताब में उन्होंने अपने पीर और मुर्षिद हाजी अंद्दू ल्लाँ साथ के हालाज लिखते। उम्मती का अंबियाए बनी इसराइल मेरी उम्मत की उलमा बनी इसराइल के नभीयों जैसे हो यानि नभी तो नहीं होगे मगर काम नभीयों जैसे करके दिखाएंगे तो या रसूल्ला आपकी उम्मत के ये उलमा हमारे जैसी काबलियत, हमारे जैसी चलाहियत, हमारे जैसा इल्म फजल रखती حضور ने इसाथ फरमाया कि तुम्के वो मेरे इल्म के वारिस है जो इल्म अल्ला ने मुझे दिया है इसी इल्म के वो वारिस होंगे और मुझे अल्ला ने वो इलम दिया है जो पहलों में से किसी को नहीं मिला तो जब वो मेरे उलूम के वारिस होंगे तो वो बड़े काबल और बड़े फादिल होंगे तो मुश्य अल्यशलाम ने कहा यारतू लग फिर आप अपनी उम्मत का कोई आलिम बुलाएं मैं जरा उसकी काबलियत और सालाशलाम वो बड़े कुऑ तो हुदूर आलिशला इसलाम ने आमने अरवाह न agreeing नतर फर्माई, तो इमाम गिजाली की रूम उब्ड़े ती के हुदूर ने हाजर हूँ, मुझे बुला लिए हुदूर ने बुला लिया इमाम गजाली की रूँ आ लिशा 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 लि मुशा अलाशलाम ने कहा कि मैंने तो तुम्से सिर्फ तुम्हारा नाम पूछा है तुम्हारे बाप दादों का तो नहीं पूछा है सवाल किया एक और जवाब दे रहे हो चार ये कहां की कादलियत जब मैंने तुमसे तुम्हारे बाप दादों का नाम पूछा नहीं तो खाँ महां क्यों बता रहे हूँ ये उन्होंने एक इतराख दिया नि इमाम जिजाले कि रूले जवाब दिया उन्होंने कहा हजरत अल्ला ताला ने आप से पूछा था या मूसा ए मूसा तेरे दाएं आत्मे क्या है अल्ला ने सिर्फ इतना बूछा थी तो आपने कितने जबाद दिये आपने कहा था है या साय ये लाथी है अतवक्कव अलिए मैं इस पर तकिया लगाता हूँ ठेग लगाता हूँ वाहुस्त बहा लागनमी और इसी के साथ मैं अपड़ी बक्रियों पर पते जारता हूँ और इसमें मेरे लिए और भी बहुत से काम है मैं इसे और भी बहुत से काम ले लेता हूँ तो ख़दरत अल्ला ने तो सिर्फ ये पूछा था कि आपके हाथ में क्या है तो आपने इतने जवाब दिये थे इतनी बाते अल्ला ने आपसे बोटी थी अल्ला ने तो एक बात बोटी थी आपने इतने जवाब क्यों दिये थी मुश्य अलेसलाम है भी ये तो वाकई मुश्य अलेसलाम ने कहा कि मैंने इसलिए इतने जवाब दिये थे ताकि अल्लाप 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 त इस्दत उसरफ का बाइस है तो मेरे जैसे नाटीज का आप से कलाम करना आप जलील-कदर पेगंबर हैं मेरे लिए इस्दत उसरफ का बाइस नहीं मैंने भी कलाम को इसलिए लंबा किया ताकि आपके साथ हम कलामी का जयाता शरह मुझे हासिल है तो नबी करीम अले इस्तलाब तो ने इमाम घिजाली से कहा अब्दि भी या घिजाली तो घिजाली अदब करती है उने तो बिल्कुल मुकाबले शुरू कर दिया भी या तुम कर पेगंबर हैं और जलाल वाले पेगंबर बहुत अच्छा हुई फिर वो आजिजा होके बैदे मुचा अले शुरू आप ने दौएं दीन के या रसूलाब आपकी उम्मत के अलमात हुआ कई बड़े तेज बड़ा इल्म रखते हैं माशाला कैसी काबलियत और कैसी सलाहियत अब दरा सुरू ये ठानवी साहब ने लिखा अगर कोई कहे कि ये वाकिया गलत है तो वो कहे कि ठानवी साहब ने गलत लिखा है क्योंकि मैं तो बियान कर रहा हूँ लिखा उन्होंने जो तो किस कहना होगा उनको कह लेना मुझे माश करना क्योंके मैं तो सिर्फ नकल कर रहा हूँ निक्खा है उन्हों ने तो अगर आप गोड कीजिए अगर इमाम गिजाली की रूप मेराथ की राथ आ सकती है तो जो गोसों के गोस और पीरों के पीर है और हुदूर की आउलाद है उनकी रूप नहीं आ सकती एक, दूसरी बात यहे, जरा सोचो के इमाम गिजाली नभी क्यूअ स्ञाव स्लाम के सेकरों सालबाद में ही है और मुस्टा आने गरे नभी क्यूं की विलादत से तकरीबन दो हखार साल पहले लेही तो दो हखार साल पहले नभी रिखा है अल्ला ताला ने जो मुसा अलिए से कलाम किया और उन्हों ने जवाब दिया इमाम गिजाली की रूफ हो उसका इल्म इमाम गिजाली की रूफ हो आलम ने अर्वाँ में उसका इल्म है कि अल्ला ने क्या फर्माया था और मुसा अलिएसलाम ने क्या जवाब दिया अभी पैदा होना था उन्होंने केई सो साल बाद लेकिन उनको पता है कि मेरा नाम मुहम्मद होगा मेरे बाब का भी दादे का भी पर दादे का नाम भी मुहम्मद हो ये आलम अर्वा में उनकी रूप को इलम था तो जब आल्या आल्ला की रूप को आलम अर्वा में इतना इलम था कि सय्यद अलम्बिया की रूप दिसकी रूप चारे नभी रूहानी सायद है और नभी पास की रूहानी ये टे उगमा से थास्ल करके अपनी अपनी अम्मतों को सयD पहुंशाते रहे उस नबी को रूहानी और नूरानी तोर पर कितना हिलम होगा ये लोग कहते हैं चाली साल तक हुदूर को पता ही कोई नहीं था अखल में इन लोगों को पता ही नहीं था क्यों पता नहीं है अल्ला फर्माते है हम जिन लोगों के दिलों पर मौरें लगा देते हैं फिर उन वो समझते नहीं समझ उनके सलब हो जाती है चाए कितने उनको सुनाओ कितने दलायल पेस करो वो कभी नहीं मानेंगे उनके दिल पर अशर नहीं कुरान पढ़ेंगे तो जबान से हलक से नीचे नहीं इतरेगा बात सुनेंगे तो कानों से दिल पर अशर नहीं करेगी क्योंके दिल पर मौर नगी है बंद कर दिया माने बंद हो दिया क्योंके ये बंद हो गए नहीं सी वास्ते हर चीज को बंद कर रहे हैं मिलाद भी बंद, सलाम भी बंद, नजरो नियाद भी बंद क्योंकि इनका अपना मामला बंद हो गया चलिए साब आगे चलिए हुदूर अलैस्सलाथ उस्राम अर्ष मौल्ला पर पहुंचे अर्ष के ऊपर तश्रीफ ले जाद रखो ये जमान, ये मकान, ये तहत, ये सोक, ये जमीन, ये वितार, ये सब अर्ष के लीधे अर्ष के ऊपर कोई मकान नहीं, कोई जमान नहीं, अर्ष के उपर लौम बंद तो हुदूर मेराद की रात, ला मकान पर जल्बा गर हुए आला हदरत इमाम ये अहल सुन्नत के कुर्बान गए बड़ा प्यारा सेर पर गए फर्मते हैं वुहिला मकां के मकी हुए सरे अर्ष तख्त नकी हुए वुहिला मकां के मकी हुए सरे अर्ष तख्त नकी हुए वो नभी है जिसके हैं ये मकां वो खुदा है जिसका मकां नहीं वो नभी है जिसके हैं ये मकां वो खुदा है जिसका मकां नहीं खुदा ला मकान में हुजूर भी मेरा आपकी रात ला मकान में जल्वा गर हुए हुजूर भनमाती है जब मैं अर्ष के उपर गया ला मकान में जल्वा गर हुआ तो हैरत का आलम है हैरत ही है उस हैरत के आलम में गैर से एक आवाज आई आवाद इक्तिफिया मुहम्मद उन्ना रबका युसली अलैक ऐ मुहम्मद जरा तवक्तु करो तवज्जो करो आपका रबाप पर दुरूद बेज रहा है फर्वान जाएगे पर्ष वाले पर्ष पर दुरूद बेजती हैं अर्ष वाले अर्ष पर दुरूद भेजती हैं और अर्ष और फुरच का खालिक और मालिक ला मकान पर दुरूद भेज रहो आला हदरत इमाम एहले सुन्नत फर्माते हैं फर्माते हैं अर्ष पे ताजा छेड़ चार फर्ष पे तुर्फा धूम धाम अर्ष पे ताजा चेड़ चाड़ फर्ष पे तुर्फा भूम जाओ कान जिधर लगाई ये तेरी ही दात तान है कान जिधर लगाई ये तेरी ही दात तान जिधर भी कान लगाओ हुदूर का जिधर ऐसी शाँ? आदम आलिजмат लेकर सारे नबी हुदूर का जिकर करते आए जब से हुदूर का जोहूर हुगा मत्रिक मगर्ब जनूर शिवाल में सब मुसलमान हुदूर की शाँ जियान कर रहे और क्यामत तक करते रहेंगे फिर भी कोई ये तवे से नहीं कह सकेगा कि मैंने कमा हको हूँ हुजूर के एक बाल की तारीफ भी कर दी इतनी शान है अल्ला भी उसके फरिष्टे भी उसके बंदे भी सब हुजूर की शान बियान करें हुजूर का ही जिकर हो रहा है मगर हुजूर का जिकर खत्ब नहीं होसकता हुजूर की सान जियान नें सकती, अंदाजा करो हुजूर के दरजे और मर्वे हुजूर फरमाते हैου मैने यह आवाद सुने कि आपका रब आपर जुरूर गेज रहे अल्ला तो हर वक्ती दूरूर जो उखता है तो ये जो दूरूर आ रहा था ये खास रहमते यानि अल्ला की रहमतें आगे बढ़कर इस्तिक्बाल कर रही खुसूसी रहमत खास रहमत नाजिल हुई सरकार पर ये जो जो आवाद आई ती घैप से ये आवाद ऐसी थी जैसे सिद्दीत अकबर की आवाद जैसे अबुबकर सिद्दीत की आवाद तो हुदूर फर्माते हैं हमने ख्याल किया कि ये अबुबकर सिद्दीत की आवाद है अबुबकर यहां काईशे तो आवाद आई कि ऐ महभूब अबु बकर तो यहां नहीं है लेकिन हमने अबु बकर के लहजे में अबु बकर की आवाद में इसलिए निदा की है कि अबु बकर की आवाद और अबु बकर का लहजा आपको प्यारा लगता है तो इसी अंदाद में इसी आवाद में आपको खिताब किया है जो अंदाज, जो आवाज, जो लहजा आपको महबूब और मरगूब है इसके हदरत अबूबकर सिद्धी की अजमत और सान का भी अंदाजा कर ली लो मिया, सरकार करीम ही ये, आगे बड़े कहां पहूंच गए, क्या बता हूं, वहां पहूंच गए, जहां कहां वहां ही सतम और उत गुझा ना मिकान भी जो ते, तो अब मैं मुक्तर कर ओं नबी कुरान की आइट हिलाइड परिछ़ आज सुम्मदना फतदला फाका नका वकवसैलिय वदना सुम्मदना पिर वो करीब हुआ कौन हजरतِ خواجہ हसन बसरी रदी अल्लाव तालाव हो जो तावई है हजरत अली के खलीठे है आल्या के अमान है वो फूर्माते हैं दना का फाइल नबी करीम अल्यस्सलाव तुर्म यई नबी करीम अल्लाव के करीम है और बाद मुफस्रीन फर्माते हैं कि अल्ला नभी करीम के करीम हुआ ये सही बुखारी के अंदर है सुम्मा दनल जबार अल्ला तारो गफार जबारो कहा अल्ला तार जबार जो है वो नभी करीम के करीम हुआ जैसा के करीम होना उसकी शान के लाइक है तो मैं तो यूं कहता हूँ कि ये कहो कि इधर से नभी करीम करीम हुए उधर से अल्ला करीम हुए इधर से नभी करीम अल्ला की तरफ और अल्ला की तरफ और अल्ला की तरफ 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 अल् करीबा और करीबा, हुजूर करीब होते गए, जहां तक कि फकाब कौसेम आउदना, फकाब कौसेम, काब कि माना हैं निकदार, काबा बमाना निकदार, फकाब पस हो गिया निकदार, कौसें जैसे जो कमानन आउदना या उस्टे भी करें अब इसको कौन बयान करें क्या बयान करें पेश्टे क्या मुराब आईए मैं मुक्तशर राच करता हूँ समझने समझाने के लिए बाद मुहबत वालों ने कहा कि अल्ल्ट ने हमारे समझने के लिए क्योंके कुरान उत्राय अरब के महारे के मताभी हम लोगों की इस समझ में बात आ जाए अल्ल्ला ने वो बात बियान फर्माई छाल्ल Abraham कि सौन बहुत बुलन्द है वह जसंकी समानियात मकान मकानियात से पाथ तो देखो ये कौश बन गई कमान जानते हो नए कमान जिसके तूर चलाती है उसकी शकल ऐसी होती है एक कमान ये हो गई आप भी इस तरह करें और आप से मिलने वाला दूसरा भी इस तरह करें और फिर हैं ओ अधना तो समझने समझाने के लिए ये कहा कि जिस तरह तुम आपको बिश्कार एक लिले इस तरहूं इस तरह ही मिले एक दूसरी बात ये है कि इमाम राजी अभला गाले तक्तीर कबीर में एक बदी प्यारी बात बियान फर्माते हैं वो फर्माते हैं अरब में ये रिवाज था कि दो सरदार जो बड़े कबीलों के सरदार होते हमूमन जहां बड़े कबीले रहते हैं और कबीलों के सरदार होते हैं उनके दरमयान मुखालिफत और दिश्मनी जरूर होती इक्तिदार की जंग वो सरदार कहता है मेरा गल्बा मेरा इक्तिदार हो तो दूसरा कहता है, मेरा हुआरारब में तो ये खाश तार पर कबाईल की और खानदानों की आपस में चपकलश और जंग रहती थी, लेकिन दो सरदार जो बड़े कबीलों के सरदार होते थे जब वो आपस में दोस्ती करते, जैसे दो मुलक आपस में दोस्ती कर लेती, itए लोस्ती करते थे, तो वो अपणी कमानों के गोशे मिलादेती, यनि एक सरदार अप्णी कमान इदर से करता, वो इदर से करता, तो जैसे ही दो कमाने हैना, इसकरा वो मिलादे थे, क्या मतलब कि जब तीर चलाते हैं न तो फिर तो इदर से तीर निकलता है मसलएं ये कमान है तो तीर इदर से निकले गान तो अब तीर वाला मूँ पीची की तरफ और दूसरा उसकी तरफ मतलब ये कि अब मेरा तीर तेरी तरफ नहीं चलेगा बलके तेरे खिलाफ मुखालिश चरे तो इमाम रादी फरमाती है कि दो सर्दार जब आपस में दोस्ती और मुहबत का मुएदा करते थे तो उख कैसे करते थे कि दोनों कमान हाथ में लेकर अपने उनके गोशे यू मिला दे थे वो इदर से वो इदर से इस तरह ये गोशे मिला दे जब गोशे मिल गए तो इन गोशें के मिलने का मतलब क्या होता था इसका मतलब ये होता था कि वो दो सर्दार ये मुएदा करते थे कि आज के बाद तेरी मेरी दोस्ती मुहबत का ये आलम कि तेरी फुषी मेरी फुषी तेरा घम मेरा घम तेरा फाइदा मेरा फाइदा तेरा नुक्तान मेरा ने जो तेरी रजा वो मेरी रजा तेरी नराजगी मेरी नराजगी जो तेरा है वो मेरा है जो तेरा नहीं वो मेरा है नेरा सब कुछ तेरा तेरा सब कुछ है नेरा गोया मन तो शुदम तू मन शुदी मन तन शुदम तू जां शुदी पाकस न गोया दुबा दजी मन भी गरम तू भी गरी ये गोया इंतहाई मुहबत इंतिहाई उल्फत का मौाइदा होता था और वो कमानों के गोशे मिलाते थे जो इमाम रादी परमा कि जिस तरह अरब वाले मुहबत में गोशे मिलाते थे अल्ला ने उसी के मताबिक फरमाया कि जिस तरह तुम गोशे मिलाते हो और दोस्ती का मौाइदा करते हो इसी तरह हमने भी अपने हबीब से मौाइदा किया कि महबूब आज के बाद तेरी रदा मेरी रदा तेरी नराज़गी मेरी नराज़गी जो तेरा है ओ मेरा है जो तेरा नहीं ओ मेरा नहीं महबूब तेरा सब कुछ मेरा और मेरा सब कुछ तेरा यारत ये मतलब है फकाना काबा काउसेने आओ आदे कोई क्या समझे कोई क्या बाने जहां तक किसी की रसाई है जहां तक किसी की फिकर ने परवाद की उसने अब उसके मताबिक बियान कर दिया हकीकत में अल्ला ही जानता है और अल्ला का हबीबी जानता है आजी आला हदरत के दो चार खेर पड़ें उन्होंने इन खेर उनके अंदर इस मकाम की किस विजाहत कि है फरमाते हैं सुम्म दना इठे जो कषरे दना के पर दे कोई खबर दे तो क्या खबर दे उठे जो कसरे दना के पर दे कोई खबर दे तो क्या खबर दे वहां तो जाही नहीं दूही की वहां तो कोई दूसरा था यहीं बताए तो कौन बताए वहां तो जाही नहीं दूही की ना कहके वो भी ना थे अरे थे हिजाब उठने में लाखों पर दे हर एक परदे में लाखों जलवे अजब घड़ी थी के वसलो फुरकत जनम के बिच्ड़े गले में लेते और फरमाते हैं असल बात तो यह है वही है अवल वही है आखिर वही है गाहिर वही है बातिल वही है अवल वही है आखिर वो ही है गाहिन वो ही है बातिल उसी के जल्वे उसी से मिलने उसी से मिलने उसी से उसकी तरफ गए थे और कमाने इमका के धूटे नुक्तो तुम अवबा अकिर के भेर में हो मुहीत जाल से तो पूछो किदर से आए किदर गए थे मुक्तसर ये है हुजूर काबा को सहिंद की मंदलों में जल्वदर हुए और अपने रब को बेहुजाब देखा बोलो हुजूर ने रब को बेहुजाब देखा अल्ला ताला ने इबराहीम अलेशलाम को खुलत बख्षी मुशा अले इसलाम को हम कलामी का शरफ बक्षा और अपने हबीब को अपना दीदार बक्षा खुजूर ने अल्ला को दे हक ने फर्माया जल्वे मेरे देख ले मैं तुझे देख लू तू मुझे देख ले फिर जो तुझे देख ले वो मुझे देख ले देखने का मज़ा आज की रात है महबू तु मुझे देख ले और आज के बाद जो तुझे देख ले जो तुझे देख ले वो मुझे देख आशकी आलमुजमिन हम्दों कौलाद के बाद गुजच्टा रात मैंने आफजराद के सामने हुजूर अलेहिस्टलाद की मेराज खुरीश का जुकर किया था अभी सिद्रतुल्मुन्ताहा तक बियान हुआ था कि हुजूर अलेहिस्टलाद के सिद्रतुल्मुन्ताहा पर पहुचे तो जिवरील-अमीन ने कहा कि या रसूल आल्लाद मैं आगे नहीं जा सकता यहां तक बियान हुआ था और वक्त तकरीबन धाई गहन पे गुजर तुका था इसलिए मैंने तकरीब खत्म कर दी और आप फ़जराद के ये अर्थ किया था कि इंशाल्लाह लगी बकिया मजमून कल मैं आपके सामने बियान करूंगा तो अब मैं अपने वज़े के मताबिक यहां से आगे बियान करता हूं और उसके बाद इंशाल्लाह लगी किसी दूसरी तकरीब में कोई और मजमून आप ख़जराद के सामने पेश करेंगा वज़ूर अलयह स्वाट उस्सलाह जब सिद्रत मुन्तहा पर पहुचे तो जिबरील अमीन ने अल किया या रसूल अल्लाह मैं आगे नहीं जा सकता हूं यह मेरी आखरी हग है यहां से आगे ना में कभी गया हूं और ना जा सकता हूं और अगर जाओं तो अल्लाह के अनुवार तजलियात मेरे परों को जला दे इन तजावच तो इहतरक तो बिन नूर अगर यहां से आगे तजावच करूं आगे बढ़ूं तो अल्लाह के नूर से जल जाओं अल्लाह का नूर मेरे परों को जला दे हुजूर अल्यस्तलातु असलाम ने इर्शाद फर्माया जिबरील तेरी यहां इन्तिहा हो गई और हमारी यहां से अब्तिदा हो रही आप हज़राद यहां यह ख्याल करेंगे कि अब्तिदा तो मस्जद हराम से हुई मिनलमस्जद الحराम इललमस्जद الاक्सा और हुजूर अल्यस्तलातु असलाम फर्मा रहे हैं कि हमारी यहां से अब्तिदा हो रही है तो यह कैसी बात अब्तिदा मस्जद हराम से हुई थी या सिद्रत المنتहा से हुई किसके मुतलक मैं आप हज़राद के सामने अर्फ करता हूँ मेरे बज़र्गों और दोस्तों नभी करीम अलेह स्वालात वस्वालाम की तीन शाने हैं और सफरे मेराज की तीन मंजले हैं और आया करीमा जो है सुभान लजी असरा बेब्द ही उसके तीन हिच्चे हुजूर्गों की तीन शाने एक शाने बशरी दूसरी शाने मलकी और तीसरी शाने हक्की हुजूर्गों की शाने बशरी जाहिर है आप जब खाते थे पीते थे सोते थे बीवी बच्चों के साथ होते थे उस वक्त शाने बशरी का जहूर होता थे जब फरिश्टों के साथ आपका मामला होता जही लेते उस वक्त शाने मलकी का जहूर होता थे और उसकी दो तूर्टे होती थे जिबरील अमीन हकीकत में मलक है फरिश्टे है लेकिन जिबरील अमीन कभी तो सूरत इंसानी में सूरत इबशरी में तश्री इखला के थे अपनी जिबरीली सूरत इखला करके सूरत इबशरी में मुतमस्ल होते और वही लाते उस वक्त जिबरील अमीन को सिहाबा इकराम भी देखते चिनाचे आपने कही मरतबा सुना होगा कि कभी तो जिबरील अमीन हजरत इख्या कल्बी की शकल में आते जो हुजूर के सिहाबी कभी किसी और बशर की सूरत में आते थे निशकात शरीफ अधीश की किताब है उसकी सबसे पहली हदीश है कि जिबरील अमीन आए उनके कपड़े बड़े सुषैद थे और बाल बहुत स्वा थे उन पर सफर वगारा का कोई असर नहीं था हुजूर की खिद्मत में आकर बैट गए चंद सवालात किये हुजूर ने उनके जवाबाद दिये जब वो चले गए तो नभी करीम अले शलात उसलाम ने इर्शाद फर्माया कि आए मेरे सहाबियों जानते हों ये जो आयत हैं ये कौन थे तो सहाबा एकराम का ये काईदा कुलिया था अनकी ये आदख थी कि जब भी नभी करीम अले शलात उसलाम नंसे कुई बाद सूथते तो वो यही कहते थे अल्लाहु रसूलो insights शलाम अदीस उटा कर देशा से अबबा ने कभी ये नहीं का है आपने जानते अल्लाहु रसूलो pearls हू आना और आज ये जो लोग तबलीग करते बिरते हैं इनकी किताब तकवियत और एमान उठाके देखो इस वक्त भी मेरे पास मुख़ूद है मैं साथ लेकर आया हूँ उस किताब में इनों ने लिखा है अल्ला ही जाने रसूल को क्या खबर ये खुदा की कसम अल्वाद के खबर आल्ला इना रसूल को क्या खबर और फिखाब गुराम ये कहा करती थी ओल्मान और अल्ला हूझ का रसूली ज्यादा जानती तो हुदूर लिखस्लाट उस साथ अस पर्माया कि ये जिबरील अमीन थे ये जो आए थे जिन्होंने सवालाद किये मैंने जवाब बात दिये ये जिबरील अमीम और ये क्यों आए थे यू अन्ने मुकूम दीनकूम ये इसलिए आए थे कि तुम्हें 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 तुम् उस वक्त हुदूर अपनी उसी सूरत के अंदर उसी जाहरी सूरत के अंदर जल्वा फर्मा रहते हैं यहां तक के जिब्रील को सहाबा भी देशते हैं और जब जिब्रील अपनी असली सूरत में तश्रीफ लाते हैं उस वक्त हुदूर अपनी शाने बसरी से इंखिला फर्मा कर सूरतِ मलकी में जल्वागर होते और जिबरील से वही ले तो जब बच्रों के साथ होते बीवी बच्चों के साथ खाते पीते सोते जागते सूरतِ बच्री का जहूर होता जब फरिश्टों के साथ होते सूरतِ मलकी शानِ मलकी का जहूर होता और जब अल्ला ताला से राजो न्याग और खल्वत के लम्हात आते तो शाने हक्टिया का जोहूर होता। उसके बारे में भी सुई है। जुजूर अल्याथ सुलातु स्राम इर्शाद फर्माते हैं लीमा अल्लाह वक्तौन अल्ला के साथ मेरा एक ऐसा वक्त भी होता है ला यतावनी फीह मलक मुकर्रब वला नभी मुर्सल उस वक्त कोई मुकर्रब फरिश्टा कोई नभी रसूल डर्मियान में हाइल नहीं होता बस मैं होता हूँ और मेरा रब होता उस वक्त शाने हक्तिया का जुहूर होता है तो हुदूर की तीन शाने है देखिए समझने समझाने के लिए मैं एक मिसाल पेश करूँ हमारे अंदर भी चंद सिफ़त ही है घुस्ते और गजब की सिफ़त भी है रह्म और शक्कत और मुहब्बत की सिफ़त भी है मलकूती सिफ़त भी है और हैवानी सिफ़त भी है जब हम घुस्वे में आ जाती हैं किसी से लड़ती हैं और घुस्वे में आ जाती हैं तो उस वक्त सिफ़त रजब का जहूर होता है और शक्कत और प्यार की सिफ़त भी हमारे अंदर होती है मगर वो उस वक्त मगलूब होती है और गजब की सिफ़त का गलबा और जहूर होता है और जब हम किसी से प्यार करते हैं महबबत करते हैं उस वक्त हमारे अंदर गजब की सिफ़त भी होती है मगर वो मगलूब होती है और प्यार और महबत की सिफत का घलबा और जोहूर होता है जब हम ल्ला की अबादत करती हैं नमाग पढ़ते हैं जिकरज्कार करते हैं दुरूष्री पढ़ते हैं बेत लिखिरिफ का तवाब करती हैं हुदूर के रोग़ा अनुवर पर जाते हैं उस वक्त शिफते मलकूती का जहूर होता है हमारे अंदर उस वक्त हैवानी शिफत भी होती है मगर वो मगलूब होती है और शिफते मलकूती का गल्बा और जहूर होता है और ऐसे लमहात भी आते हैं जब वो शिफते हैवानी का जहूर होता है उस वक्त हमारे अंदर वो मलकूती सिवत भी होती है मगर वो मगलूब होती है और हैवानी सिवत का गल्बा और जुरूर होता है तो मेरे दोस्तों बज़र्गों जिस तरह हमारे अंदर चंद सिवाथ है और हर सिवत अपने अपने मौके और वक्त पर जाहिर होती है इसी तरह नभी करीम अलेख सलाथ असलाम की तीन शाने थी शाने बशरी, शाने मलकी और शाने हक्की में रात की रात इन तीनों शानों का जहूर हुआ महज़द हराम से लेकर महज़द अक्सा तक शाने बशरी का जहूर हुआ बसरी कमार रखने वाले अक्सा में रह गए हुदूर आगे गए अक्सा से लेकर सिद्रतुल मुन्तहा तक शानِ मलकी का जहूर था मलकी कमार रखने वाले सिद्रा पर रह गए और सारे फरिस्तों का सरदार जिबरी उसकी आखरी हद सिद्रा वो वही रह गया उसने कहा ये मेरी इंतहा है तो सरकार ने फरमाया तेरी सानِ मलकी की यहां इंतहा हो गई और हमारी सानِ हक्किया की यहां से अब्तिदा हो रही है अब आप समझ गए कि हुदूर ने जो फरमाया कि हमारी यहां से अब्तिदा हो रही है उसका क्या मतलब है कि हमारी सानِ हक्टिया की यहां से इबतिदा हो रही है तो सफरे मेराद की मंजलें भी तीन है पहली मंजल है मस्जद हराम से मस्जद अक्सा दूसरी है अक्सा से लेकर सिद्रा और तीसरी है सिद्रा से लेकर ला मकान से और आयत के भी तीन इसे है पेले हिसे मिनल मस्जिदिल हराम इलाल मस्जिदिल अक्सा दूसरा हिसे लिनुर्यहू मिन आयातिना और तीसरा हिस्था है इन्नहू हुआ वस्वियू बसीर इन्नहू मेहू जमीर जो है इसका मर्जा बाद मुफस्रीन ने अल्ना को करार दिया है और बाद मुफसरीन ने नभी करीम अले सलाथ उसलाम को करार दिया अगर अल्ला की तरफ ये समीर को लोताएं तो माना ये होगा कि बेशक अल्ला समीर और बशीर है और नभी करीम की तरफ लोताएं तो फिर माना ये होगा कि ने राद की राद नभी करीम कावक और सेन्ट की मंजिलों में जलवगर होकर दिला वाथ का अपने रब का किलाम सुनने वाले थे और बेहिजाब अपने रब को देखने वाले बहर सूरत हुजूर अलिए तुलाट असलाम ने फर्माया जिबरील तेरी यहां इंतिहा हो गई, हमारी यहां से इबतिदा हो रही है जिबरील रह गए, बड़ा अच्छा हुआ मैंने रात भी अरती है अगर जिबरील आगे तक जाते तो लोगों ने कहना था कि हुजोर तो रश्पा जो नहीं मालूम था तो जिबरील रस्ता बता रहे है यह जोग अभी दर जाना है अभी दर जाना है अन्दा में वर्माया जिबरील तू रह जा ताके पता चल जाए कि मेरा हभी मुझ तक पहुँचने के लिए किसी दूसरे की रहनुमाई का मुहताज नहीं बलके दूसरे सब मुझ तक पहुँचने के लिए मेरे हभी ची रहनुमाई के मुहताज या रस्ता जिबरील रह गए और बताएए जहां जिबरील के पर जलते हैं वहां हुदूर गए या नहीं गए और अपनी लबात के साथ गए या नहीं गए मालूम हुआ के जहां जिबरील के पर जलते हैं वहां वो कपड़े भी नहीं जलते जो मुस्तफ़ा के जिसम के साथ लग जाती है हुदूर की बश्रियत भी नहीं जलती जब उनकी शान ऐपक्रियत का ये आलम है तो शान अनूरा निएक के शालम हो appelle इसी वास्ते मौलाना रूम रहमत ल्लाहित आला ले मतनवी श्रीम में बड़ा प्यारा शेर फरमाती है फरमती हजारा जिब्राईल अंदर बशर बहर हक सुए गरीबा यक नजर या रसूल अल्लाह आप वो बशर है कि हजारों जिब्रीली ताकत है आदे इना सदे यहाँ अल्लाह ने जब अपनी खुद्रत का हाथ मेरे दोनों कंदों के दर्मियां रखा तो मैंने अपने सीने में थंड़क पाई मेरा सीना धंड़ा हो यार को यार मिले दोस्त को दोस्त मिले तो सीने में थंड़ के होना पड़े सीने में थंड़ के होना पड़े हुदूर रुमाते हैं मेरे सीने में थंड़क मैसूस हो तो हुआ क्या फिर जो कुछ भी आत्मानों में था और जो कुछ भी जमीनों में था मुझे हर चीज का इलम हो जा सिर्फ इलम नहीं हर चीज मेरे समने रोषन हो गई और मैंने हर चीज को पहचान गई तो मेराथ की राथ अल्ला ने अपनी कुद्रत का हाथ रखे कुल शेय का इलम दिया कुल शेय की मारिफ़त अता परमा मैं आपको क्या बताओं रब ने क्या दिया उसके महबूब ने क्या लिया राजो नियाद और खल्वत में क्या क्या हुआ अल्ला जाने और उसका महबूब जाने ये महिबो महबूब के दर्मियान राद है कोई तीसरा मुटतले नहीं हो सकता चलिए वक्त थोड़ा है जल्दी जल्दी पूरा कर अल्ला ने फुर्माया मेरे हबीब मेरी बारगा में आए हो क्या तोफ़ा लाए दोस दोस के पास आता है कोई हदिया कोई तोफ़ा लाता है क्या तोफ़ा लाए ये तोफ़ा लाया मैंने जिस कदर भी इबादतें की हैं बदनी माली कौली सब तेरी बारगाम बोलो वे यह जूर ने क्या तोफ़ा पेश किया बंदगी इसी तरह कियामत के दिन अल्ला हर सक्स से पूछे है इन्सान मैंने तेरे लिए इतनी नेमतें पैदा की तेरे लिए इतना कुछ किया था तू मेरे लिए क्या लाया तो बोलो फिर क्या तोफ़ा पेश करोगे वही तोफ़ा पेश करना है जो हमारे नभी पाक ने किया है और वो है बंदगी तो जो बंदगी करेंगे वही पेश करेंगे जिनके पास बंदगी नहीं होगी वो क्या पेश करें जब अल्ला फर्माएगा है मेरे बंडे तु मेरे लिए क्या तोफ़ा लाया है तो जब उसके पास तोफ़ा नहीं होगा तो फिर उसको शरम सारी होगी या नहीं कहेगा है काश आज मेरे पास भी तोफ़ा होता तो मैं इस गनी मुतलग इस अहकम-ul-हाकमी सच्ची और हकीकी बात्चा की खिर्मत में वो अधिया तोफ़ा तेश करता और इसका मुझबर भी करम होता और आज मुझे भी खुशी आतिल होती तो जो लोग बंड़गी का तोफ़ा नहीं लेके जाएंगे शरम सार हो किसी वास्ते किसी ने कहा कि जिन्दगी आमत बराए बंड़गी और जिन्दगी बे बंड़गी शरमिंदगी जिन्दगी है बंड़गी के लिए जिन्दगी बंड़गी के लिए है और जो बंड़गी नहीं करते उनकी जिन्दगी नहीं बलके शरमिंदगी तो बंड़गी करो क्योंकि ये तोफ़ा हमने पेश करना नभी करीम अले तुलात उस्राम ने यही तुफ़ा पेश किया मौला मैंने जिसकदर अबादते की हैं बद्नी माली कौली सब तेरी बारगा में हाजिर है अल्ला ने यह तुफ़ा कुबूल की और अपनी जनाब से इनाम दिया क्या इनाम दिया फरमाया अस्सलाम अलैका ऐयोहन नभी वर रह्मतु लाही वर बरकातो सलाम हो तुझ पर एए नभी अल्ला की रह्मती और अल्ला की बर्च नभी करीम ने उसके जवाब में कहा अस्सलाम अलैना वाला इबादिल्लाहिस्वालेहीन मौला तेरा सलाम हम सब पर हो और तेरे सालहीन बंदों का यहां एक नुक्ता है हुदूर की तान का वो सुनो और अपने आका की शवकत और महबत पर कुर्बान हो जाए तो मुसल्मानों खुदा की किसम अल्ला का लाख लाख करोड करोड शुकर है कि उसने ऐसा हबीब हमें दिया ऐसा गमखार नभी दिया और सारी उमर उदूर की शान बियान करते रहें तो हक अदा नहीं को जरा सोचो अल्ला क्या वर्मत है अस्सलाम अलेका कुम नहीं अलेका महबू मेरा सलाम सिर्फ तुझ पर हो अलेकुम नहीं के तुम को अलेका तुझ पर और नभी करीम उसके जवाब में क्या कहती अस्सलाम अलेका अलेया नहीं मुला तेरा सलाम मुझ अकेले पर नहीं हम सब ओए ला मकान पर जाकर भी हुज़ूर हमें नहीं भूले हम खुलामों को नहीं भूले वहां भी याद रखा मुला तेरा सलाम मुझ अकेले पर नहीं हम सब पर वाला अबादिल्लाइस अलही عباد اللہ الصالحین में सारे नभी आ गए सारे फरिष्टे आ गए सारे सालحین आ गए क्योंके हुजूर्स सब के लिए रहमत बनकर आये ने रात की रात अब्री तो सारे जमा थे कि हुजूर्स आप वहां जा रहे हैं जहां कोई नई जा सकता तो हमारा भी ख्यास रखना वहां खास रहमतें मिलेगी न तो हमें न भूँ जाएगा हम पर भी रहमत करवाएए उनका नाम अलग लिया वाला अबादिल्लाइ सौलहीन कहके नभीयों पर फरिस्तों पर दूसरों पर आलग रहमतें करवादी लेकिन अपनी उम्मत को हुदूर ने अले नामे ले लिया अपनी रहमत के दामन में ले लिया अपने दामने रहमत में लेकर सब पर करम करवा दिया मौला तेरा सलाम मुझे केले पर नहीं हम सम्झे वहां जाकर भी हमें नहीं भूले और मैं कहता हूं भूले कहां जब इस दुनिया में कदम रंजा फर्माया तो हमें याद किया जाहरी हयात में याद करते रहे गारों में जा जाके रोते रहे विसाल हुआ कबर में रखा गया तो मैंने आपको बताया था कि आखरी दीदार करने के लिए सियाबा ने चेरे से चद्दर का पला उठाया तो हूंड हिल रहे थे और कह रहे थे या ला मेरी उम्मत को बच्च दे वहां भी नहीं भुलाया आज भी नहीं भुलाया कियामत के दिन भी नहीं भुलाया मेरा आची रात ला मकान पर गए महां भी नहीं भुलाया उन जैसा तो वफा वाला है ही कोई नहीं उन जैसा तो बावफा करीम है ही कोई नहीं ये बेवफाई तो हमारी तरफ से है तो तहया हमारी तरफ से है अक्का जैसा तो रहीम है ही कोई नहीं बाहर सूरत हुजूर अले सुलाथ असलाम ने कहा या आल्ला तेरा सलाम तेरी रहमते बरकते मुझे केले पर नहीं हम सब पर हम अगर सब पर रहमते बरकते करवानी है तो फिर जिस तरह आपने बंदगी पेश की है जओ अपनी उम्मत थे पी कह दो के वो भी बंदगी पेश करे आजाम पूरे लिए और जमाद तो अब मैं सतम करूँगा जब अजान दें नहीं बाद दें जब तक वो नहीं देते अजान और जब तक वक्त है वो दी तो है न सब के आप पार्टमेंट पहले अज़ तुन्नतें पढ़के जमार करा ले सुनो अल्दा ने फरमाया महबूब जिस तरह तूने बंदगी पेश की है जब अपने गुलामों से कहो के वो भी बंदगी करें और क्यामत के दिन जब अमारी बारगाव में बंदगी पेश करेंगे तो जिस तरह आप पर सलामती रहमतें बरकते हुई या उन पर भी होई आपने कहा ना मुझा केले पर नहीं सब पर तो ठीक मन्जूर सब पर रहमतें बरकते हो जाएंगी मगर जिस तरह आपने बंदगी पेश की है उन से कहिए वो भी बंदगी करें और पेश करें तो फिर उन पर भी होई जाओ अपनी उम्मत से कह दो के वो पचास नमाजें पढ़ें बस ये बात करने की है इसी में एक बड़ा मसला अहां फिर उसके बाद गुष्टगू खत्म हो जाएंगी जाओ अपने गुलामों से कहो के वो पचास नमाजें पढ़ें अल्ला ने पचास नमाजों का हुकम दे दिया नभी करीम लेकर आ गए बोलो वही कितनी नमाजों का हुकम हुआ पचास हुदूर वापस आए अर्शे मौला पर आ गए इद्रा पर आ गए सत्वे असमान पर आए जब स्टेव असमान पर आए तो मुसा अले असलाव करें यारतूला अल्ला ने आपकी उम्मत पर कुछ फर्ज किया है हाँ पचास नमाजों वह भी पचास हुदूर पचास नहीं पढ़ी जाएंगे मेरी उम्मत पर तो दो नमाजें फर्ज किए उन्होंने दो नहीं पढ़ी थी आपकी उम्मत पचास कैसे पढ़ेगी जाओ जाके कम करवाओ जाओ जाके कम करवाओ बहुत अच्छा हुदूर अले सलाथ उस्से नम के हजान हो जाएंगे पहले आप हजरात सुनते शुरू कर देना अभी पांच-सात मिन्ट और सुन ले उसके बाद सुनते पढ़ते ही पर्द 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 ये जिकर आपने बारहा चुना हुआ होगा कि हदरत मुश्वा अले सलाम नभी करीम अले सलाथ उसलाम को वापस करते रहे सही बुखारी श्रीफ की अदीश है कि दस-दस करके कम हुई और सही मुस्लिम श्रीफ की अदीश है कि पांच पांच करके कम हुई सही मुस्लिम मुस्लिम श्रीफ की रिवायत के मताबिक नौ मरतबा मुश्वा अले सलाम ने नभी करीम को वापस किया पांच पांच माफ होती रही 45 माफ हो गई और पाँच रह गई मुश्य अलएसलाम ने का यारसूला फिर जाओ पाँच भी नहीं पड़ी गई खुजूर्ण ने फुरमाया अब तो मुझे रब से शरम आती है अब मैं नहीं जाए वैसे आप अजरात में से बात कहते होगे कि चले ही जाते तो ठीक था किस्ता पाग हो जाती है जहां नौ फेरे मारे थे एक फेरा और मार दे थे वह मामला खत्म हो जाती है हुजूर्ण ने फुरमाया आप मुझे रब से शरमा अल्ला ने फुरमाया मेरे हबीब एक इनाम और लेते जाओ जो अपने खुलामों से कैदो के वो पढ़े पांच उनकी पांच जब हमारी बारगाव में आएंगी हम अपनी रहमत का एक नुक्ता लगा के पच्चास बना देंगे पढ़े पांच अजरो सवाब पच्चास का इने मन जा बिलहसना पे पांच रहे इसमें बस दो तीन नुक्ते हैं वो दो चार मिंट में अर्श करने हैं पहला नुक्ता ये है कि मुश्य अलिए सलाम कहते है जाओ जाके कम करवाओ अल्लह ने पच्चास का हुक्म दिया था हुजूर वापस आ गये अगर मुश्य अलिए सलाम दर्मियान में वसीला न बनते और हुजूर को न वापस करते और हुजूर पच्चास ही लेकर आ जाते और दिन राग के गहनते होते चौबीस और नमाजे होती पच्चास तो फिर क्या बनता तो मुश्य लिएसलाम दर्मियान में वसीला बने की हुजूर को वापत लिया कि जाओ जाके कम करवाओ तो पंतालीस माफ हुई मुश्य लिएसलाम के वसीले तो जो लोग वसीले के काईल नहीं वसीले को नहीं मानते अब उनके लिए दो रास्ते कि अगर पांच पड़नी हैं तो फिर वसीला मानना पड़ेगा और वसीला भी उसका जो वफात पा चुका है जो कबर वाला है क्योंकि मुश्य लिएसलाम वफात पा चुके हैं या नहीं साहिबे कबर हैं या नहीं राज जो आपने तक्रीर बरी है उसके अंदर ये है के नहीं के वजूर वर्माते हैं हम जाते हुए मुश्य लिएसलाम की कबर के पास से गुजरे तो वो अपनी कबर में खड़े होकर नमाज पड़ रहें तो वो एहले कबर हैं इनका इंतिकाल हो चुका है और कबर वालों का वसीला तो ये लोग बिलकुल ही नहीं मानते और नमाजों के लिए वोही नभी वसीला बना जो कबर वाला है जिसकी वफात हो चुकी है उसने पन्तालीस माफ करवाई वो पन्तालीस माफ करवाने का वसीला बना तो अब इनके लिए दो राफ़े कि अगर पाज पड़नी है तो वसीला मानना पड़े और अगर वसीला नहीं मानते तो पचास पड़े सीधी इसी बात अल्ला ने तो हुकम दिया है पचास और ये वसीले को मानते नहीं तो जब वसीले से जो बात हुई वो भी नहीं मानेंगे तो वो छोड़ते हैं और पचास पड़ते हैं और अगर पांच पन नहीं है तो फिर वसीला मानना पड़ेगा वो भी कबर वाले का वसीला अब जो इन की मर्जिया करने वैसे मैं इनको मश्वरा दूँगा कि पचास ही पड़ें तो ठीक है नमाजों में लगे रहें ना इनको फुर्सत मिले ना हम आज को दीवानों पर शिर्क बिदत के फत्वे लगा लगे रहें ना अपनी हैं एक तो वसीले का मसला थाबित हुआ पूछो इन मौलवियों से कि अल्ला ने पचास फरद की थी या नहीं पंताली किस तरह माप हुई किस ने वापस किया था मुशा अले वो छटे अस्मान पर पूँचे और छटे अस्मान पर पूँच कर वसीला बने एक दूसरी बात मुशा अले इसलाम कहते हैं जाओ जाके कम करवाओ तो मालू मुआ उनका ये यकीदा था कि ये करवा सकती इनकी अल्ला के हाँ चलती है अल्ला इनकी मानता है अगर उनका ये यकीदा नहोता तो फिर वो यू कहते कि हुजूर पचास पड़ी तो नहीं जाएंगी मगर आप हो कुछ नहीं सकता अल्ला का हुकम होगे आप किसकी जुरत है दम मारे अल्ला के सामने किसी को कोई अश्तियार है सिवाए मानने के कोई चारा नहीं अब क्या करें पड़ी तो नहीं जाएंगी मगर अब हो कुछ नहीं सकता नहीं वो कहते हैं जाओ जाके कम करवाओ मालूम हुआ उनका ये अकीदा था ये करवा सकते हैं इनकी चलती है और कुर्बान जाए ये कैसा प्यारा अकीदा है हुजूर एक बार गए दो बार गए चार बार गए आठ बार गए नौ बार गए वो फिर भी कहते हैं जाओ यानि अकीदा ऐसा प्यारा है कि या रसूल आप अल्ला आप अल्ला के वो हभीव हैं कि जितनी मर्तबा भी जाएंगी अल्ला आपके आने की लाज रखेगा गंदा और बुरा अकीदा हुआ तो मिया नभी करीम की शान तो ये है कि उनके मुतलक नभीयों के ये अकीदे हैं कि ये करवा सकते हैं इनकी चलती है अब क्यूंके नमाग का वक्त हो गया भी जिकर पूरा नहीं हुआ यहां बड़े लुक्ते थे बड़े मसले थे इंशालला अभी मौके मिलेंगे फिर किसी मौके पर आप हज़राद की खिनमत में अर्थ कर दूँगा अल्ला ताला कुबूल फर्माए बस सुन्टें पढ़ने से पहले एक ही बार सलाम पर लीड़े एक ही बार फ़रे या नदी सालाम अलियका या रसूल सालाम अलियका या हडित अलियका सलावात उलाह अलियका अस्सलाए बस्तलाए आदो लियो फिन्स पोड़ियोक जो जो भेलें नहीं सोबादने अब बढ़री जाओ अस्सलाए बस्तलाए बस्तलाए आदो लियो प्राइब हो सब्हारा आपको सब्हारा आपको विजय करें समय करें और अपने हबीशी मुहबब से रौशन और मुनबर पर्मादे, खच्चा फच्चा मुसल्मान बना दे, अदब और ताजीम की तोफीद दे, दे अदबों के सर से, और दे अदबों से हमें महसूस कर दे, या ला जिन लोगों ने मुहबबत अकीदत के साथ ये वास तो नह द अदिए के दित कि दुन अविजाए आपाउ, गदबा आपा झाने हमें मेई भिल्यों से इनल्हा वा मलाइसे दुझे तबी तुझें आलन नान नबिल् आप रड़िका रड़िल इज्डेत यम्माया